Hello guys, my name is Amit और EPFO MCQ series में आपका स्वागत है। फाइनल रिवीजन हम कर रहे थे, कुछ टेक्निकल इशू था, लेसन अपलोड नहीं हो पा रहा था, वो चेकिंग में ही जो है स्टक था, तो ये सुबह से ही अपलोड नहीं हो पा रहा था। पार्ट टू जो मैंने सुबह कंप्लीट कर लिया था ये वो है। इसमें हिस्ट्री और पॉलिटी के क्वेश्चंस हैं, 25 क्वेश्चंस हैं, और नेक्स्ट जो 50 क्वेश्चंस हैं वो आपको रात को सात से आठ के बीच में लेसन मिलेगा और उसमें Current Affairs के मेनली क्वेश्चंस होंगे, बाकी Social Security, Labour Laws और इनसे जो है हम क्वेश्चंस लेंगे। तो आज का दिन स्ट्रेस भरा तो है ही, एंड I hope कि आप जहां पर भी आज आ, आ, हैं वो आपके सेंटर के अकॉर्डिंग सेटल हो गए होंगे और होने वाले होंगे या तो कुछ ही घंटों में। लेकिन मैक्सिमम आपको ध्यान हेल्थ का रखना है कि आपकी हेल्थ नहीं खराब हो जाए किसी भी तरह से। हल्का सिंपल खाना खाओ, ठीक है, और अपनी एनर्जी को सेव करके रखो। दूसरी चीज़ अपनी मेंटल हेल्थ, वो उसके लिए तो मैं आपको लगातार बोल ही रहा हूँ। आप सब लोग मेच्योर लोग हैं और मेच्योरिटी का मतलब ही ये है कि किसी भी सिचुएशन में आप हो वहाँ से आप आगे के लिए पॉजिटिव डिसीजंस ले पाओ। अपनी कोई कमी है, कोई परेशानी है, कोई भी नेगेटिविटी है, उसको आप एक्सेप्ट कर पाओ, है ना। और झेलना, देखो झेलना क्या होता है, टाइम निकल जाता है, इंसान उस चीज़ से डील करता हुआ चलता है, टाइम निकल जाता है, लेकिन आगे के लिए आपको डिसीजंस पॉजिटिव लेने हैं, उसके लिए हिम्मत रखनी है। और आज अगर आपने किसी भी तरह से अपने अंदर नेगेटिविटी को आने दिया, इसका मतलब आप मेच्योरिटी से डील नहीं कर रहे हो, नेगेटिविटी को आने दिया तो आपका सेल्फ कमज़ोर हो जाएगा, फिर आपकी जो आगे की जो डिसीजन मेकिंग है ना वो भी कमज़ोर पड़ जाएगी। तो उसको आपको कमज़ोर नहीं पड़ने देना है। आपकी जिम्मेदारी यही है लगातार इस फेज़ में, करियर के इस फेज़ में, कि आगे के आपके डिसीजन जो है वो पॉजिटिव रहें, स्ट्रॉन्ग रहें, आपको रिजल्ट दें। तो जैसा भी जो भी कुछ आज है ना उसको आप हमें एक्सेप्ट करना है, हमें कोई हमें हमें कोई कमी है तो एक्सेप्ट करना है, हमें कुछ अच्छाइयाँ हैं तो उनको लेके हमें आगे जाना है और इम्प्रूव करना है, है ना। और एक मेच्योर आदमी की तरह सोचो, समस्याएं बहुत सारी आएंगी। देखो एक बात मैं आपको बता दूं, सिलेक्शन हो भी जाएगा ना, उसके बाद आप ये मत सोचो कि कोई आ, बिल्कुल सारी समस्याएं एंड हो जाएंगी। सिलेक्शन उन्हीं लोगों का हो रहा है आज के दिन, खासकर सरकारी सिस्टम में, जो कि उस प्रेशर को झेल पाएंगे, ठीक है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि समस्याएं खत्म हो जाएंगी, इसका मतलब ये है कि आप उस समझ आगे वाले आने वाली समस्याओं को झेलने लायक हो। तो ये कंसिस्टेंट स्ट्रगल है। तो आज आप पास होते हो, फेल होते हो, ये मैटर नहीं करता है। मैटर ये करता है कि आप डील कैसे करते हो अपनी लाइफ से, समस्याएं कैसी भी हैं, रिजल्ट्स कैसे भी हैं, एग्जामिनेशन कैसा भी है, आप अपना सेल्फ कितना मजबूत रख पाते हो। और मजबूत का मतलब कोई ओवर कॉन्फिडेंट या अग्रेसिव नहीं होना है। इसका मतलब ये होता है कि मैच्योरिटी से डील करना है, अपनी कमियों को एक्सेप्ट करना है, ताकि आगे के लिए आप स्ट्रॉन्ग डिसीजंस ले पाओ।
तो इसी तरह का दिमाग आज आपका आपको रखना है। लोग बोलते हैं ना मेडिटेशन करो, ये करो, इस तरह से करो, लेकिन हर चीज़ का अल्टीमेट एम क्या है, लॉजिक क्या है? किसी के बोलने से आप आंख बंद करके जो भी वो सब कुछ थोड़ी कर सकते हो। एक्सेप्टेंस की बात है ये सारी, आपके दिमाग को कूल रखने की बात है, अपने आप को काम करने की बात है। तो अपने आप को काम करो, आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है तो भी आप फ्री रहो, छोड़ो यार देखा जाएगा क्या होगा आगे से आगे। सबसे पहली चीज़ अपनी हेल्थ का ध्यान रखो। अगर आपके पास में हेल्थ है और एक पॉजिटिव माइंड है तो कभी भी लाइफ में आप किसी भी फील्ड में प्रोग्रेस कर सकते हो। ये एग्जाम आप दो और पूरे मन से दो, पूरा दिमाग जो है ना आपका वो पॉजिटिव चलना चाहिए, अच्छा रहना चाहिए, खुश मिजाज से, से एग्जाम दो। और मैं तो जैसे एक अप्रोच आपको बताता हूँ, मैं तो हमेशा ये सोच के जाता था एग्जामिनेशन हॉल में कि नहीं होगा छोड़ो, लेकिन फिर भी देख के आते हैं, पता नहीं हो ही जाए। तो एक्सपेक्टेशन इस तरह से रखो जैसे एग्जाम के पहले दिन, ठीक है, आप यही मानो कि नहीं होगा, और फिर दिमाग से, से है ना वो प्रेशर हट जाता है आपका, और फिर आप जितना भी आपके अंदर बेस्ट हो सकता है ना वो आप अपने एग्जाम में देते हो। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, आप रिजल्ट की मत सोचो, क्योंकि रिजल्ट की आप सोचोगे तो आपकी जो मानसिकता है वो एक तरह से एक शेल में चली जाएगी कि फेल हो गया तो फिर क्या होगा, कुछ फिर डार्क दिखता है, नेगेटिविटी दिखती है, वो चीज़ है, वो नहीं करना है क्योंकि वो रियलिटी नहीं है। लाइफ में बहुत सारे रास्ते आपको मिलेंगे, आप इसमें पास होते हो अच्छी बात है, नहीं होते हो तो और बेटर गोल के लिए हम तैयारी स्टार्ट करेंगे। और इस चैनल पे मैंने आपको बताया था कि अगले Civil Service का हमारा अगला एम है, और भी एग्जाम्स आएंगी, एपीएफसी का एग्जाम भी आएगा, तो इससे भी बड़े बड़े एग्जाम्स हैं, उनके लिए हम सीरियस Preparation यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। एंड I hope जितने भी स्टूडेंट्स मेरे साथ में हैं वो सब इस चीज़ का एक प्लेज ले कि वो मैच्योरिटी से डील करेंगे लाइफ के इस फेज़ को, और जितना मैच्योरिटी आप दिखाओगे ना उतने ही ज़्यादा चांसेस बढ़ेंगे, उतना ही परसेंटेज बढ़ेगा आपके सक्सेस का। बस ये ही एक मंत्र है। अभी तक आपने फॉलो नहीं किया है, हो सकता है नहीं किया इस कारण आप फेल हो जाओ, लेकिन अगर आपने किया है तो आप ज़रूर पास हो जाओगे, और आगे करोगे तो आगे आप सफल हो जाओगे। और हज़ार तरह के फील्ड हैं यार, आज अपनी लाइफ में जो है ना कभी भी अपनी सोच को एक शेल में, डब्बे में बंद मत करना, कभी भी उसको कंस्ट्रिक्ट मत करना, एक लिमिट में मत मत रखना। कभी ये मत सोचना कि कोई एक एग्जाम के लिए आप तैयारी कर रहे हो, चाहे आप तीन चार पाँच साल से आप तैयारी कर रहे हो तो लाइफ एंड हो जाएगी, ऐसा नहीं है। किसी भी तरह की प्रॉब्लम्स हो, फाइनेंशियल हो, कोई भी चीज़ हो, हर तरह की सिचुएशन से, बुरे से बुरे हालात से बहुत लोग निकले हैं और बहुत आगे गए हैं, बड़े से बड़े लोग, है ना। हर किसी की अपनी स्टोरी होती है, आपकी भी एक अपनी स्टोरी होगी, किसी और की स्टोरी से अपने आप को कंपेयर कभी भी मत करना। हर कोई यहाँ पर लाइफ जी रहा है, अपनी स्टोरी लिख रहा है, हो सकता है आप उसमें और ज़्यादा फेल हो, आगे और हार्ड टाइम भी आपको देखना पड़ जाए, लेकिन उसके बाद भी आपके लाइफ में पॉजिटिव टाइम आएगा ही आएगा। रूल याद रखना, कोटा है इस लाइफ में सबका, हैप्पीनेस का और परेशानियों का। अगर परेशानी अभी ज़्यादा आ रही है तो आगे श्योरली पॉजिटिव टाइम आएगा और वो पॉजिटिव टाइम जब जब आता है जब आप स्ट्रांग होते हो, तो आपको स्ट्रांग रहना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब आप कर लेना और पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम ग्रुप पे मिलेगी, ठीक है। क्वेश्चन है हिस्ट्री से रिकॉग्नाइज द पर्सनैलिटी। वो द केसरी जो एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर था उसके फर्स्ट एडिटर थे और सुधारक नाम का उन्होंने खुद का एक पीरियोडिकल स्टार्ट किया था और प्रिंसिपल थे वो फर्गुसन कॉलेज के। ये सारे ही वर्ड्स इवेंट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है हिस्ट्री के अंदर। केसरी पढ़ते ही आप सीधा बीजी तिलक पे पहुंचते हो, लेकिन वो गलत है। वो एडिटर फर्स्ट कौन थे इसके और सुधारक जो है वो किसने स्टार्ट किया था, तो इसका आंसर होगा आज गोपाल कृष्ण गोपाल गणेश अगरकर, जी जी अगरकर, आप कई बार नाम देखते हो। तो ये 1856 से लेकर अठारह तक जिए थे और अस्थमा की समस्या इनको रहती थी, तो उसी के कारण ये जल्दी ही इनकी मृत्यु हो गई थी। लेकिन जो अपनी शॉर्ट स्पैन ऑफ लाइफ में इन्होंने बहुत बड़े बड़े काम किए थे। ये बाल गंगाधर तिलक के क्लोज एसोसिएट थे और बहुत सारी मल्टीपल एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स के ये को फाउंडर थे। न्यू इंग्लिश स्कूल, फिर डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी जो आज तक चल रही है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सोसाइटी थी, और फर्गुसन कॉलेज, इन सभी के को फाउंडर ये थे। इनके साथ में और कौन थे? तिलक थे, विष्णु शास्त्री चिपलूंकर थे, महादेव बल्लाल नामजोशी थे, वी एस आपटे थे, केलकर गोले, एन के धरप, ये सब लोग इनके साथ थे। केसरी के ये पहले एडिटर थे, याद रखना। केसरी जो है स्टार्ट किया था बाल गंगाधर तिलक ने, जो मराठी लैंग्वेज में था, लेकिन फर्स्ट एडिटर अगरकर थे, ठीक है। और अनटचेबिलिटी के अगेंस्ट में और कास्ट सिस्टम के अगेंस्ट में इन्होंने सुधारक स्टार्ट किया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, UPSC ने बहुत बार इसको पूछ चुका है। और लास्ट फेज में अपनी लाइफ के फर्गुसन कॉलेज के प्रिंसिपल बने थे, सेकंड प्रिंसिपल थे ये फर्गुसन कॉलेज के, ठीक है। नेक्स्ट है, which of these organisations were considered to be a predecessor of the Indian National Congress. Indian National Congress का जो एस्टेब्लिशमेंट था वो एक एक हिस्टोरिकल माइलस्टोन था और उससे पहले बहुत सारी घटनाएं हुई थी, उसके बाद बहुत सारे चेंजेस आए थे। लेकिन जो 1885 में जो जो स्टार्ट हुआ था कांग्रेस का, उससे पहले कुछ एस्टेब्लिश हुई थी, कुछ कुछ ऑर्गेनाइजेशंस, कुछ जो है फॉर्म्स स्टार्ट हुए थे। तो उनमें हमें बताना है कि प्रीकर्सर किसको कहा जा सकता है या प्रेडेसेसर किसको को, किसको कहा जा सकता है। पूना सार्वजनिक सभा को, इंडियन एसोसिएशन को, मद्रास महाजन सभा को। तो इसका आंसर होगा डी ऑल, सारे ही। अब इनके बारे में आप पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये क्यों इंपॉर्टेंट है। देखो, पूना सार्वजनिक सभा जो थी वो गवर्नमेंट और इंडिया के लोगों के बीच में एक तरह से एक ब्रिज की तरह काम करना वो चाहते थे, ठीक है। और इसमें इलेक्टेड लोग थे। 1870 में ये स्टार्ट हुए थे काम करना। इंडियन नेशनल कांग्रेस की ये प्रीकर्सर कही जाती है। इसके 15 साल बाद कांग्रेस जो है स्टार्ट स्टार्ट हुई थी।
ठीक है, और जो इसके प्रोमिनेंट लीडर्स थे वही आगे जाकर और उन्होंने कंट्रीब्यूशन दिया था इंडिपेंडेंस मूवमेंट में। तो बाल गंगाधर तिलक थे इसमें सबसे बड़े स्टेचर के रूप में। और स्टार्ट किसने किया, फॉर्म किसने किया था पूना सार्वजनिक सभा को? तो 1870 में एस एच चिपलुंकर, गणेश वासुदेव जोशी, महादेव गोविंद रानाडे, एम जी रानाडे, तो ये तीन लोगों ने जो है ये फॉर्म की थे, किया था पूना सार्वजनिक सभा। ठीक है, बीजी तिलक, गोपाल हरि देशमुख जो लोक हितवादी जिनको बोलते हैं, महर्षि अन्ना साहिब पटवर्धन, ये सब जो है प्रेसिडेंट रहे थे पूना सार्वजनिक सभा के। अगली है मद्रास महाजन सभा, इसके ऊपर भी UPSC क्वेश्चन पूछता है। देखो UPSC ऐसे बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस या सभा या ग्रुप्स के ऊपर क्वेश्चन पूछता है जो ज़्यादा लाइमलाइट में नहीं है, लेकिन उनका जो इंपॉर्टेंस था वो बहुत ज़्यादा था। तो मद्रास प्रेसिडेंसी में ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सभा थी और इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रेडिसेसर इसको भी कहा जाता है क्योंकि इसने काम मद्रास स्टेट में मेनली किया था। तो आईएनसी को आगे प्लेटफॉर्म देने के लिए इनको प्रेडिसेसर कहा गया है। पूना सार्वजनिक सभा को, बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन को, एक इंडियन एसोसिएशन आई थी बैनर्जी वाली, और ये सब जो है आईएनसी के प्रेडिसेसर कहे जाते हैं। मद्रास महाजन सभा मद्रास प्रेसिडेंसी की पहली ऑर्गेनाइजेशन थी जिसने इंडियंस के राइट्स के लिए एजिटेशन किया था। सॉरी, एक चीज गलत बोल गया मैं यहाँ पे, मद्रास नेटिव एसोसिएशन थी, मद्रास नेटिव एसोसिएशन ये थी जिसने सबसे पहले एजिटेशन स्टार्ट किया था लोगों के राइट्स के लिए। ये अठारह सौ उनचास में जो है स्टार्ट हुई थी, ठीक है, लेकिन बाद में डिस्पेंड हो गई थी, ज़्यादा काम आगे फर्दर एक्सटेंड नहीं कर पाई थी मद्रास नेटिव एसोसिएशन। तो पहले तो नेटिव एसोसिएशन थी, लेकिन बाद में जो ज़्यादा फेमस हुई वो हुई मद्रास महाजन सभा। मद्रास महाजन सभा जो है उन किसने एस्टेब्लिश किया था? तो देखो वीर राघवाचार्य, जी सुब्रमण्यम अय्यर, ये जी सुब्रमण्यम अय्यर वही हैं द हिंदू वाले, द हिंदू के जो संस्थापक थे, और आनंद चरलू, ये सब जो है इन्होंने स्टार्ट किया था 1884 में। और इसका जो फंक्शन जो था, जो इसका ऑफिस था, वो वहीं पर था जहां पर द हिंदू न्यूज़पेपर का ऑफिस था, माउंट रोड पे, ठीक है। तो ये सारे ही इंपॉर्टेंट हैं। इन्होंने इंग्लैंड में एक डेलीगेशन भी भेजा था और साथ में बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन और इंडियन एसोसिएशन भी थी, जो सारी ही आईएनसी की प्रेडेसेसर मानी जाती हैं। तो इन सबसे कोलैबोरेट करके मद्रास महाजन सभा ने भी डेलीगेशन भेजा था इंग्लैंड में, जो एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकल इशू है। नेक्स्ट है पर्सनालिटी को बताना है ये कौन है। अंबेडकर ने इनके लिए कहा था ये greatest man India produced in recent centuries was not Gandhi but him. मतलब इनके लिए ये कहा था कि ग्रेटेस्ट मैन इंडिया ने जो प्रोड्यूस किया है रिसेंट सेंचुरीज में वो महात्मा गांधी नहीं है, ये, ये वाले, ये जो है पर्सन ये हैं। तो वो कौन थे? नेक्स्ट है, इन्हीं से जमशेद जी टाटा इंस्पायर हुए थे और उन्होंने इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस बनाई थी। सुभाष चंद्र बोस ने क्या कहा था? उन्होंने इनको कहा था मेकर ऑफ मॉडर्न इंडिया। तो he was none other than कौन? तिलक, नेहरू या टैगोर कौन थे? ये थे स्वामी विवेकानंद। तो डी नाइन इसका आंसर होगा। ये देखो 1 मई अठारह सौ सत्तानवे में कलकत्ता में विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन, अ, Social Service के लिए स्टैब्लिश किया था। इसमें सारे पॉइंट्स मैंने वो लिखे हैं जिन पे क्वेश्चन आ सकते हैं। तो आपको ये लग सकता है कि बहुत सारी पीडीएफ मैंने डाल दी है लास्ट दिन भी, लेकिन, अ, इनमें जो इश्यूज हैं वो एक बार रिवाइज कर जाना, क्योंकि इनसे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो है UPSC पूछता है। तो ये सब मैंने इसमें डाल दिया है। विवेकानंद ने दो मोनेस्ट्रीज भी स्टैब्लिश करी थी, एक तो मायावती हिमालयाज में जो अल्मोड़ा के पास उत्तराखंड में है, और एक जो है चेन्नई में अद्वैत आश्रम। और प्रबुद्ध भारत जो है वो फाउंड तो क्या था आ, किसी और ने, किसके बेस पर? स्वामी विवेकानंद के ही बेस पर। तो ज्यादा फेमस तो स्वामी विवेकानंद ही है प्रबुद्ध भारत के साथ में। ये जर्नल था एक, दो जर्नल स्टार्ट हुए थे, प्रबुद्ध भारत और उद्बोधन। उद्बोधन तो बंगाली में था और प्रबुद्ध भारत वो इंग्लिश में था। तो ऐसे क्वेश्चन UPSC बहुत पूछता है। इनके जो प्रबुद्ध भारत, भारत के जो फाउंडर्स थे, ये सारे जो थे स्वामी अय्यर और नरसिम्हाचार्य, इन्होंने जो है इनको अमेरिका भेजने में बहुत सहयोग दिया था। जब 1893 में शिकागो जब गए थे स्वामी विवेकानंद, एक वर्तमान भारत के नाम से एक बंगाली लैंग्वेज में ऐसे लिखा था विवेकानंद ने, जो कि उद्बोधन में छपा था, जो उद्बोधन जो बंगाली जर्नल था, तो उद्बोधन में छपा था वर्तमान भारत। और वर्तमान भारत किसने लिखा था? विवेकानंद ने लिखा था। एक उनका काम था, मेन वर्क था राजयोग, ठीक है। और उस राजयोग में उन्होंने बताया था कि जो न्यूयॉर्क में जो उन्होंने डिलीवर किया था रामकृष्ण मिशन के बारे में जो भी कुछ वो नॉलेज स्प्रेड करना चाहते थे, इन सब चीज़ों को राजयोग में उन्होंने पब्लिश किया था। जमशेद जी टाटा विवेकानंद से इंस्पायर थे और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस को उन्होंने स्टैब्लिश किया था। विवेकानंद से और कौन-कौन इंस्पायर्ड थे? बहुत बड़े बड़ी personalities, Max Muller, Nikola Tesla. तो जो वैदिक टीचिंग थी विवेकानंद की, उनसे ये इंस्पायर्ड थे। 11 सितंबर जो है 9/11 जो आज अलग तरीके से एक इनफेमस डेट बन गई है अमेरिकन अटैक्स के बाद में, जो ट्विन टावर पे अटैक हुआ था। लेकिन 11 सितंबर वर्ल्ड ब्रदरहुड डे भी होता है, क्योंकि 11 सितंबर अठारह सौ तिरानवे को पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन के अंदर उनका मास्टर स्पीच जो है वो हुआ था, ठीक है।
अंबेडकर ने यह कहा था कि ग्रेटेस्ट मैन जो इंडिया ने प्रोड्यूस किया है वो गांधी नहीं है, विवेकानंद हैं। सी राजगोपालाचारी जो कि पहले गवर्नर जनरल भी थे इंडिपेंडेंट इंडिया के, उन्होंने कहा था Vivekananda saved Hinduism and saved India. Subhash Chandra Bose ने कहा था maker of modern India. Gandhi ने खुद ने यह कहा था कि due to Vivekananda influence love for his country a thousand fold, मतलब इंक्रीज हो गया गांधी का लव इंडिया के लिए, हजार गुना बढ़ गया विवेकानंद की टीचिंग के कारण। तो ये सारे इंफॉर्मेशन पे क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट है Servants of India Society was formed in Pune Maharashtra on twelfth June 1905 by Gopal Krishna Gokhale. क्या ये सही है? Servants of India society Gokhale ने ही स्टैब्लिश करी थी, बिल्कुल बात करेक्ट है। नेक्स्ट है हितवाद नाम का जो पब्लिकेशन था वो इस सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी का क्या माउथपीस था, ऑर्गन था, और क्या ये नागपुर में स्टार्ट हुआ था 1911 में? तो ये दोनों ही बात सही है, बिल्कुल हिस्टोरिकल इवेंट है, इंपॉर्टेंट है। और आपसे क्वेश्चन पर्सनैलिटीज़ के बारे में UPSC लगातार पूछे जा रहा है पिछले कुछ सालों के अंदर, इसलिए मैंने ऐसे क्वेश्चंस डाले हैं। और कोई पब्लिकेशन है, कुछ जो इंपॉर्टेंट उनका कंट्रीब्यूशन था, या कोई ऐसा इंपॉर्टेंट इवेंट था जो टर्निंग पॉइंट था किसी बड़े इवेंट का, तो ऐसे क्वेश्चन ज़्यादा UPSC पूछ रहा है। तो दोनों ही बात सही है, सी बोथ इसका आंसर होगा। ये देखो पुणे महाराष्ट्र में ही servants of India society Gokhale ने एस्टेब्लिश करी थी, और इससे पहले डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी से वो जुड़े हुए थे और उसको उन्होंने छोड़ा था, और बाद में अपना एम लेके वो सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी को उन्होंने स्टार्ट किया था। एम क्या था कि इंडियंस को एजुकेट करना है और सैनिटेशन, हेल्थ केयर, इन सब एजुकेशन, इन सब एरियाज में काम करना है, कैंपेन चलाने हैं। अनटचेबिलिटी के अगेंस्ट में, डिस्क्रिमिनेशन के अगेंस्ट में उन्होंने बहुत काम किया था इस पर्टिकुलर संस्था ने। अल्कोहलिज्म, पॉवर्टी, इन सभी के अगेंस्ट में। तो ये सारे सोशल कॉजेस थे, तो अपना काफ़ी इन्फ्लुएंस इन्होंने लोगों पे डाला था। और हितवाद के अंदर जो है इसके इश्यूज छपते थे। नागपुर से स्टार्ट हुआ था। गोखले की बात करें, क्वेश्चन आ सकता है कि महात्मा गांधी ने अपना पॉलिटिकल गुरु किसको बताया? तो गोखले को बताया है। गोखले जो है साउथ अफ्रीका भी गए थे और उसके बाद जब गांधी यहाँ पर आए थे तो वो हर जगह उन्होंने ये चीज़ लिखी भी थी और उन्होंने लिखा, एक बुक भी लिखी थी गोखले के बारे में, जो इनके पॉलिटिकल गुरु थे, मेंटर थे। ठीक है, लेकिन एक बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है कि एक जगह गांधी थोड़ा सा अलग भी सोचते थे। किस चीज़ में? कि गोखले जो है ना वो ब्रिटिश इंस्टीट्यूशंस पे थोड़ा सा भरोसा ज़्यादा दिखाते थे, क्योंकि वो मॉडरेट लीडर थे और पिटिशन वाला रास्ता ज़्यादा अपनाते थे। तो उनका थोड़ा बिलीफ था मतलब ब्रिटिश सिस्टम्स के ऊपर। गांधी को ये बिल्कुल भी एक्सेप्टेड नहीं था, इसलिए जो है वो ससम्मान वो उस चीज़ में थोड़ा अलग चलते थे और गांधी ने रिजेक्ट किया था इस पर्टिकुलर फेथ को, गोखले के इस फेथ को, और इसीलिए सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी को भी गांधी ने ज्वाइन नहीं किया था। तो ये आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ये देखो गोखले के कॉन्ट्रीब्यूशंस यहाँ पर दिए हुए हैं।
ठीक है, डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी के वो सेक्रेटरी भी रहे थे और बाद में छोड़ भी दिया था उन्होंने। काउंसिल ऑफ इंडिया में भी इलेक्ट हुए थे। ठीक है, 1905 में जो है ये प्रेसिडेंट भी रहे थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के, और मोरले मिंटो रिफॉर्म्स के अंदर इनका इंस्ट्रूमेंटल कंट्रीब्यूशन था। एक और इंपॉर्टेंट बात, गांधी ही नहीं जिन्ना के भी ये मेंटर रहे हैं। गांधी ने गांधी ने जो है एक बुक में लिखा था Gokhale my political guru, book लिखी थी गांधी ने गोखले के बारे में। तो जिन्ना और गांधी दोनों के ही पॉलिटिकल गुरु थे गोपाल गोपाल कृष्ण गोखले। नेक्स्ट है बाल गंगाधर तिलक द्वारा लिखे गए या पब्लिश किए हुए कौन से इश्यूज हैं? The Orion, Arctic home in Vedas, Shrimad Bhagavat Gita Rahasya. तो तीनों ही चीज, तीनों ही चीज तिलक ने लिखी थी। देखो तिलक जो है मैथमेटिक्स के प्रोफेसर रहे थे, गोखले भी रहे थे, दोनों की बहुत राइवलरीज भी चली थी। शुरुआत में खूब साथ में काम किया था, एक ही कॉलेज में ये पढ़ते थे और पढ़ाते भी थे। ठीक है, पढ़ाई भी था, पढ़ाई भी था बाद में साथ में इन्होंने एक कॉलेज के अंदर, और बड़े स्कॉलर्स थे। लेकिन बाद में जो है लेटर लाइफ में जो आइडियोलॉजीज जो है उनमें थोड़ा सा फ़र्क आया। तिलक थोड़े अग्रेसिव किस्म के जो है पर्सन आगे बनते गए और गोखले जो हैं वो मॉडरेट लीडर थे, तो विरोध भी काफ़ी ज़्यादा होता था। तो ये एक फेमस राइवलरी है तिलक और गोखले की, जिसके बारे में बहुत ज़्यादा पढ़ा जाता है। लेकिन तिलक ने बहुत सारी चीज़ें जो है इंटरेस्टिंग भी बताई थी, जैसे कि आर्यन जो थ्योरी थी उसके बारे में बहुत उनके विचार थे। ये कहते थे कि जो वेद वेद हैं वो आर्कटिक में लिखे गए हैं, और ये सब चीज़ें जो हैं उन्होंने इन बुक्स में बताई हैं। जब वो मांडले जेल में गए थे तब उन्होंने गीता रहस्य के नाम से बुक लिखी थी, तो उसमें कर्म के बारे में उन्होंने काफ़ी कुछ लिखा था। तो ये सारी ही चीज़ें सही हैं, इनका रिलेशन तिलक से ही है। तिलक ने दो वीकली स्टार्ट की थी, एक तो केसरी मराठी में और महारता ये इंग्लिश में थी। ये बहुत ही ज़्यादा फेमस क्वेश्चन है, मराठी में केसरी, इंग्लिश में महारता, महारता। तो ये है। और जैसा मैंने पहले बताया था आपको, गोपाल कृष्ण अगरकर पहले एडिटर थे, ठीक है, बाद में केसरी एक दैनिक अखबार की तरह हो गया था। एक और इंपॉर्टेंट बात, अठारह सौ चौरानवे में तिलक ने जो है रिलीजन का एक टूल बोलें या फिर उनका फेथ बोलें, उसको उन्होंने काफ़ी भुनाया। और एक तो जो गणेश पूजा महाराष्ट्र रीजन में बहुत ज़्यादा होती है, तो उसको एक ग्रैंड पब्लिक इवेंट उन्होंने बनाया, स्टार्ट किया था। और एक शिव, जो शिवाजी की जयंती जो है उसको उन्होंने पब्लिक इवेंट बनाया बहुत बड़ा, और इससे जो है लोगों के अंदर नेशनलिज्म को फूंकने की उन्होंने कोशिश की। हालांकि उसका जो रिजल्ट है कुछ नेगेटिव भी हो गया, जहां पर हिंदू मुस्लिम के बीच में जो है थोड़ा इश्यूज हो गए उसका कारण, क्योंकि जो फेस्टिवल ऑर्गेनाइजर्स जो थे उन्होंने हिंदूज को कहा कि गायों को प्रोटेक्ट करो, मुहर्रम सेलिब्रेशन को बॉयकॉट करो। ये कुछ सोर्सेज में चीज़ लिखी हुई है।
तो इसके कारण थोड़ा टेंशन भी क्रिएट हो गए थे। तो थोड़ा सा ऑर्थोडॉक्स ज़रूर कहा जाता है तिलक को, उनके पर्सनैलिटी को। जैसे एक और एज ऑफ कंसेंट बिल का भी इशू आया था, उसके अंदर भी उन्होंने विरोध किया था अंग्रेजों का कि भाई आप हमारी संस्कृति के अंदर दखल अंदाजी मत दो। वो इशू था एज ऑफ कंसेंट बिल कि भाई लड़कियों की मिनिमम एज क्या होनी चाहिए शादी वाली, उसके ऊपर इशू था। और वहाँ पर भी थोड़ा सा ऑर्थोडॉक्स स्टैंड जो है तिलक का सामने आया था। लेकिन देखिए आज हम पढ़ते हैं हिस्ट्री में उस टाइम क्या हुआ था, वो चीज़ें किस मैनर में थी, उसके ऊपर हमें कमेंट ज़्यादा करना नहीं चाहिए क्योंकि हमें पता नहीं। आजकल ये आदत हो गई है जो है न्यूज़पेपर्स की और सोशल मीडिया पे और जो थर्ड रेटेड जो इंडिया का मीडिया है, जो आज से सौ साल पहले की बातों के ऊपर ऐसे विचार रखते हैं जैसे तो उनके सामने सब कुछ हो रहा है और मनचाहे तरीके से उसको डिस्टोर्ट भी कर रहे हैं, हर चीज़ का मीनिंग नेगेटिव कर दिया है, पॉलिटिकल कर दिया है। उस तरह से हमें नहीं सोचना है। सभी लोग इंपॉर्टेंट थे उस टाइम पर, सबका मोटिव देश को आज़ाद कराना था और उसी तरीके से अलग अलग तरीके से लोग एक ही मोटिव के साथ काम कर रहे थे। तो ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए UPSC ऐसी चीज़ों पर ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है। तिलक ने आर्कटिक होम इन वेदास लिखा था, ओरायन के अंदर उन्होंने जो है नक्षत्रों की कैलकुलेशन बताई थी, ठीक है। वेदों का टाइम पता करने के लिए उन्होंने ये सब जो है एक तरह से स्टडी की थी। गीता रहस्य मांडले जेल से उन्होंने लिखी थी। नेक्स्ट है पर्सनालिटी को रिकॉग्नाइज करना है। गोखले के फॉलोअर थे, Social Service लीग के फाउंडर थे बॉम्बे में, और AITUC को भी इन्होंने फाउंड किया था। तो ये कौन थे? लाला लाजपत राय का नाम भी AITUC से जुड़ा हुआ है, लेकिन Social Service लीग के ये जो हैं फाउंडर नहीं थे। ये थे एन एम जोशी, नारायण मल्हार जोशी, गोखले के फॉलोअर थे ये। Social Service लीग इन्होंने एस्टैब्लिश की थी। स्कूल्स, लाइब्रेरीज, रीडिंग रूम्स इन्होंने बनवाए थे, क्योंकि ये बहुत आर्डेंट फॉलोअर थे एजुकेशन सिस्टम के और ये चाहते थे कि लोग काफ़ी एजुकेटेड हों। All India Trade Union Congress के भी ये को फाउंडर थे, इनके साथ और भी लोग थे, ठीक है, जैसे कि जो जोसेफ बैप्टिस्टा भी इनके साथ थे, ठीक है। और ये बैप्टिस्टा जो हैं ये तिलक के साथ उन्होंने बहुत काम किया था। होम रूल लीग जो है इंडिया में जो एक बड़ा मूवमेंट चला था, उसके अंदर इनका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल था। बॉम्बे के मेयर भी थे 1925 में और उनको काका का एक टाइटल दिया गया था। ये किसकी बात है लास्ट वाली? जोसेफ बैप्टिस्टा की। नेक्स्ट है एशियाटिक सोसाइटी, क्या सर विलियम जोन्स ने सत्रह सौ चौरासी में फाउंड की थी? चार्ल्स विल्किंस जो थे वो क्या एशियाटिक सोसाइटी के फाउंडिंग मेंबर थे और पहले ट्रांसलेटर गीता के थे इंग्लिश के अंदर ट्रांसलेट करने वाले? और अलेक्जेंडर हैमिल्टन हैमिल्टन क्या पहले प्रोफेसर थे संस्कृत के यूरोप के अंदर? तो ये वो टाइम था जब इंडिया के बारे में बहुत कुछ जो है ब्रिटिशर्स जान रहे थे, बहुत सारी डिस्कवरीज कर रहे थे। इतनी इंडिया के लोगों ने तो भुला दी थी सारी की सारी। आज जितनी भी चीज़ों के लिए ऊपर पॉलिटिक्स हो रही है ना, वो उनमें से अधिकतर चीज़ें जो है वो अंग्रेजों ने ही आके दोबारा ढूंढी थी इंडिया में। इंडियंस को तो पता ही नहीं था इतना ज़्यादा अपने रिच कल्चर का जो एंशियंट टाइम का था। तो इसलिए ये क्वेश्चन UPSC बहुत पूछता है, इसका कॉन्टेक्स्ट मैंने आपको बता दिया है। तो सारी ही बातें सही हैं। एशियाटिक सोसाइटी की भी एक हिस्ट्री है। सत्रह सौ चौरासी में सर विलियम जोन्स थे, सिविल सर्वेंट थे, उन्होंने जो है आ, इसको फाउंड किया था, ठीक है। फोर्ट विलियम में ये आ, सुप्रीम कोर्ट के जो जज थे उनके साथ ये बैठे थे और ये जो एक इम्पोर्टेंट एक ऑर्गेनाइज हुआ था इवेंट, उस टाइम उनको उन्होंने इसको स्टैब्लिश किया था। इसका पहला नाम एशियाटिक सोसाइटी था, टी आई सी के। बाद में ये के का कुछ सुपरस्टिशन था, उस के को हटाया गया था। फिर ये एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल बनी बनी पहले, ठीक है। उसके बाद ग्यारह साल बाद ये royal Asiatic society of Bengal बन गई, सॉरी एक सौ चार साल बाद में ये royal Asiatic society of Bengal बनी। और फिर उन्नीस सौ इक्यावन में इसका नाम जो है वो एशियाटिक सोसाइटी हो गया, ठीक है। तो बहुत बार इसका नाम चेंज हुआ, तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट थी उस टाइम के लिए। चार्ल्स विल्किंस और अलेक्जेंडर हैमिल्टन इसके फेमस मेंबर्स रहे हैं। चार्ल्स विल्किंस जो है इन्होंने पहली बार गीता को इंग्लिश में कन्वर्ट किया था यूरोपियंस के लिए, और संस्कृत के पहले प्रोफेसर यूरोप के अंदर अलेक्जेंडर हैमिल्टन थे, ये ब्रिटिश लिंग्विस्ट थे। नेक्स्ट है, ये पर्सनैलिटी बतानी है कौन है। इन्होंने एक स्पिरिचुअलिज्म की सिंक्रेटिक स्कूल स्टैब्लिश करी थी जिसका नाम नवविधान था, या न्यू डिस्पेंशन डिस्पेंसेशन इंग्लिश में कह सकते हैं। और इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन अठारह सौ सत्तर में इन्होंने फाउंड की थी जब यूरोप से वापस आए थे। अठारह सौ सत्तर में ये क्वीन विक्टोरिया से मिले थे, ब्रिटिश मोनार्क जो थी, और ब्रिटिश रूल को एक्सेप्ट किया था फॉर्मली इन्होंने, और उसके कारण लोगों इंडिया में लोग बहुत गुस्सा हुए थे इनके ऊपर। ये कौन थे? केशव चंद्र सेन थे, ईश्वर चंद्र विद्यासागर थे, रविंद्रनाथ टैगोर थे या राधाकांत देव थे। इनका नाम था केशव चंद्र सेन। केशव चंद्र सेन ये हाईलाइट होने से रह गया, ए इसका आंसर है। केशव चंद्र सेन जो है कंट्रोवर्शियल फिगर रहे हैं, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट बंगाल रेनेसां के एक पर्सनालिटी रहे हैं। अठारह सौ अड़तीस में पैदा हुए थे और एशियाटिक सोसाइटी के सेक्रेटरी बने थे अठारह सौ चौवन में, सिर्फ सोलह साल की उम्र में। ये बड़ा यूनिक चीज़ थी। सिर्फ सत्रह साल की उम्र में फिर ये ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी इन्होंने एस्टेब्लिश करी, ठीक है। और अठारह सौ सत्तावन में दो साल बाद उन्नीस साल की उम्र में ब्रह्म समाज को इन्होंने ज्वाइन कर लिया और फिलोसॉफी को पढ़ने लगे, ठीक है। और फिर ये थियोडोर पार्कर से इन्फ्लुएंस हुए और फिर इनका जो इंटरेस्ट है ना वो क्रिश्चियनिटी में बढ़ने लग गया। तो उन्होंने गुडविल फ्रेटर्निटी के नाम से अपने घर पे ही एक स्टार्ट किया और देवेंद्रनाथ टैगोर के काफ़ी करीब आ गए उस टाइम पर, काफ़ी जो है उसे इन्फ्लुएंस दे उस, उस टाइम। देवेंद्रनाथ टैगोर जो है रविंद्रनाथ टैगोर के फादर थे। फिर सेन ने जो है हिंदू हिंदुइज्म और क्रिश्चियनिटी को एक तरह से मिक्सअप करके उसके आइडियल्स को आगे प्रोपिगेट करना चाहा, इसलिए थोड़ा विरोध हुआ उनका। और जो क्रिश्चियन मिशनरीज का जो डिसिप्लिन होता था, जो उनका एक पर्टिकुलर सिस्टम होता है ना यूनिक, उससे काफ़ी इन्फ्लुएंस थे।
तो इसलिए ये इंटरेस्ट उनका बढ़ा। फिर जब ये क्रिश्चियनिटी की तरफ ज़्यादा इनका झुकाव बढ़ने लगा 1865 में, तो इसके कारण देवेंद्रनाथ टैगोर के साथ इनके थोड़े से रिलेशन खराब होने लग गए और फिर इन्होंने ब्रह्म समाज को छोड़ दिया। ठीक है, इन्होंने फिर ओल्ड ब्रह्मो समाज जो है वो तो अलग रह गया, जिसको आदि ब्रह्मो समाज कहा गया, और इन्होंने बनाया भारतवर्षीय ब्रह्मो समाज, भारतवर्षीय ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया, इंग्लिश में इसको ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया बोल सकते हैं, या भारतवर्षीय ब्रह्म समाज केशव चंद्र सेन ने स्टार्ट किया। फिर इन्होंने इंटरकास्ट मैरिज, चाइल्ड मैरिज, इन सब के विषय में काफ़ी अपने विचार रखे, विडो रीमैरिज को सपोर्ट किया, चाइल्ड मैरिज के अगेंस्ट में बात करी, इंटरकास्ट मैरिज को सपोर्ट किया, लेकिन बाद में कंट्रोवर्सी में इसलिए पड़ गए क्योंकि इन्होंने अपनी ही एक जो बेटी थी जो 18 साल से कम की थी, उसको कूच बिहार के प्रिंस के साथ उन्होंने शादी कर दी उसकी। तो वो 14 साल की ही थी उस टाइम पर, इसलिए ये कहा कि भाई आप आ, समाज में तो चाइल्ड मैरिज के अगेंस्ट में बात करते हो और घर में आपके जो है आप जस्ट उल्टा चल रहे हो प्रैक्टिकल लाइफ में, इसलिए काफ़ी विरोध इनका हुआ। इन्होंने एक नव विधान के नाम से यूनिवर्सल रिलीजन की बात करी, नव विधान, ठीक है। तो ये भी एक बड़ा फेमस इशू था जो इनसे जुड़ा हुआ था। इन्होंने ब्रिटिश रूल को एक तरह से फॉर्मली एक्सेप्ट किया जब क्वीन विक्टोरिया से मिले, और इसके कारण काफ़ी लोग इनसे गुस्सा भी हो गए थे, तो विरोध भी इनका काफ़ी चलता रहा था लाइफ लॉन्ग। ये इनके बारे में और चीज़ें बताई हुई हैं, ठीक है। ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया या फिर भारतवर्षीय ब्रह्म समाज इन्होंने अठारह में एस्टेब्लिश किया, और जो पीछे जो पुराना वाला जो रह गया उसको आदि ब्रह्म समाज कहा गया, जो देवेंद्रनाथ टैगोर ने आगे चलाया। एक 1878 में केशव के ही जो फॉलोअर्स थे उन्होंने एक नया ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट कर दिया, उसका नाम रखा साधारण ब्रह्म समाज, ठीक है। ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया से निकलकर साधारण ब्रह्म समाज बना। आनंद मोहन बोस, शिवचंद्र देव और उमेश चंद्र दत्ता ने ये स्टार्ट किया था। अब देखिए ब्रह्मो सेंटर जो थे ना वो पूरे इंडिया में आ, आ, स्टार्ट हुए थे। पंजाब में दयाल सिंह कॉलेज इसी मोटिव के साथ जो है स्टैब्लिश हुई थी, और मद्रास प्रोविंस में भी ये काम हुए थे। तो ये चीज़ें UPSC बहुत पूछता है। नेक्स्ट है विडो रीमैरिज एक्ट को पुश किया, इनिशिएटिव प्रपोज करके, ये कौन थे? और अठारह सौ छप्पन में जो है ये रीमैरिज एक्ट भी पास हुआ था। और तत्वबोधिनी पत्रिका, सोम प्रकाश और सुबर्शु वंकारी पत्रिका, हिंदू पैट्रियट, इन सब के ये जो है पब्लिकेशंस के साथ में एसोसिएटेड भी थे ये। तो ये कौन थे? राजा राममोहन रॉय थे, ईश्वरचंद्र विद्यासागर थे, राधाकांत देव थे, देवेंद्रनाथ टैगोर थे। तो सबसे बड़ा क्लू है कि जो विडो रीमैरिज एक्ट है उनमें सबसे बड़ा नाम जिस पर्सनालिटी का आता है वो है ईश्वरचंद्र विद्यासागर। इनके जितना काम जो है विडो रीमैरिज के लिए इंडिया में किसी ने नहीं किया था उस टाइम पर। बहुत सारे लोग उस चीज़ के लिए प्रोपोनेंट्स थे, बातें करते थे, लेकिन प्रैक्टिकल सेंस में एक मिशन की तरह जो है सबसे ज़्यादा काम विडो रीमैरिज के लिए ईश्वरचंद्र विद्यासागर ने ही किया था, ठीक है।
और उन्होंने जो है काफ़ी इसको प्रैक्टिकल सेंस में अपनी लाइफ में भी लागू किया था। इन्होंने जो कुलीन कुलीन ब्राह्मण पॉलीगैमी जो का जो सिस्टम था उसका भी विरोध किया था। जो कुलीन ब्राह्मण क्या होते थे कि एक से ज़्यादा शादियां करते थे, तो ये चीज़ थी। और उसमें बहुत सारी जो हैं मतलब नेगेटिव ट्रेडिशंस होते थे, तो उसका काफ़ी इन्होंने विरोध किया था। एक इन्होंने जो है विद्यासागर ने कंस्ट्रक्ट किया था बंगाली अल्फ़ाबेट्स, वर्ण परिचय। वर्ण परिचय बुक का नाम था, जिसके अंदर इन्होंने ये बंगाली अल्फ़ाबेट्स को कंस्ट्रक्ट किया, रिकंस्ट्रक्ट किया था। तो ये भी बहुत फेमस इशू है जो इनसे जुड़ा हुआ है। एक जो है John Eliot Drinkwater Bethune, ये एंग्लो इंडियन लॉयर थे, इनके साथ मिलकर इन्होंने बेथून स्कूल को स्टार्ट किया था। ठीक है, ये पहली परमानेंट गर्ल्स स्कूल थी इंडिया में, बेथून स्कूल। ये बहुत पूछा गया क्वेश्चन है। अठारह सौ उनचास में इन्होंने सात मई को बेथून स्कूल को स्टार्ट किया था। तो विडो रिमैरिज वाला और बेथून स्कूल और वर्ण परिचय, तीन चीज़ें जो हैं जिनसे ये जाने जाते हैं। नेक्स्ट है प्रार्थना समाज के साथ जुड़े हुए कौन कौन लोग थे? एम जी रानाडे, पांडुरंग ब्रदर्स या राजा राममोहन रॉय, तीन में से कौन से थे? तो देखिए एम जी रानाडे एक बड़ी पर्सनैलिटी थी जो इससे जुड़ी थी और पांडुरंग ब्रदर्स ब्रदर्स ने इसको स्टार्ट किया था, लेकिन राजा राममोहन रॉय जो थे वो डायरेक्टली इससे एसोसिएटेड नहीं थे। तो आंसर क्या इसका हो जाएगा? वन एंड टू बी। ये देखो, दडोबा पांडुरंग और आत्माराम पांडुरंग दोनों भाई थे। इन्होंने अठारह सौ सड़सठ में प्रार्थना समाज जो है या प्रेयर सोसाइटी ये बॉम्बे में स्टार्ट किया था। केशव चंद्र सेन जो थे वही बंगाल वाले, वो इनसे मिलने आए थे महाराष्ट्र में और उसके बाद में ये इन्होंने स्टार्ट किया था। लेकिन शुरुआत में ये सिंपल चलता था, ज़्यादा ज़्यादा इसकी पॉपुलैरिटी नहीं थी, लेकिन महादेव गोविंद रानाडे ने इसको ज्वाइन किया और उसके बाद इसकी पॉपुलैरिटी बढ़ती गई। एम जी रानाडे, तो प्रार्थना समाज के साथ में एम जी रानाडे जो है जुड़े हुए थे। और साउथ इंडिया में भी इसको जो है फैलाया, किसने फैलाया? कंडुकुरी वीरेशलिंगम ने फैलाया। ये भी एक क्वेश्चन एक बार UPSC ने पूछा था कई साल पहले। तो ये इशू था। एक इंपॉर्टेंट बात ये थी प्रार्थना समाज की कि इन्होंने खुला विरोध नहीं किया था, ये सीक्रेटिवली काम कर रहे थे। खुला विरोध इसलिए नहीं किया था क्योंकि उस टाइम पर ऑर्थोडॉक्स सिस्टम बहुत ज़्यादा था समाज के अंदर। कोई धर्म के खिलाफ ऐसे बोलते थे उसका बहुत ज़्यादा भयंकर विरोध झेलना पड़ता था, लोग मारपीट भी करते थे, इसलिए चुपचाप ये काम करते थे। और जो भक्ति कल्ट था महाराष्ट्र का, उससे भी काफ़ी इन्फ्लुएंस था प्रार्थना सभा का सिस्टम। इन्होंने इन विषयों के ऊपर जो है काफ़ी सोशल एजेंडा चलाया, कास्ट सिस्टम का विरोध किया, विमेन एजुकेशन, विडो रिमैरिज और मेल फीमेल दोनों के लिए ही शादी की एज बढ़ाई जाए, इसके लिए इन्होंने काम किया था।
ठीक है, नेक्स्ट है ज्योतिबा फुले के बारे में क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट फिगर हैं और महात्मा गांधी के बाद में, सॉरी महात्मा गांधी से पहले जो है एक पर्सनालिटी है इंडिया में जिनको महात्मा का एक सम्मान दिया गया था। तो मराठी वर्ड दलित क्या इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था? नेक्स्ट, एक वीकली मराठी लैंग्वेज की न्यूज़पेपर दीन बंधु क्या उन्होंने फाउंड की थी? और गुलामगिरी जो उन्होंने बुक लिखी थी, ठीक है, सब जानते हैं, क्या उन्होंने क्रिश्चियन मिशनरीज को thank किया था उसमें और ब्रिटिश कॉलोनिस्ट्स को इसमें thank किया था कि उन्होंने आकर लोअर कास्ट को रियलाइज करवाया कि वो सारे ह्यूमन राइट्स के लिए वर्दी हैं, उनको भी मिलने चाहिए। ये एक तरह से जागृति क्या ब्रिटिशर्स ने और क्रिश्चियन मिशनरीज ने आ, इंडिया में लेके आई और उसके लिए क्या इन्होंने गुलामगिरी में thank बोला था? तो देखो ये तीसरी बात सही है, बिल्कुल सही है। गुलामगिरी में इन्होंने कड़ा विरोध किया था, जो ब्राह्मणिकल कल्चर था, जो सिस्टम था और सारे जो उनके ट्रेडिशन थे, कर्मकांड और जितने भी जो एक फॉलो होते थे ऑर्थोडॉक्स सिस्टम में इंडिया में, उसका बहुत भारी विरोध इन्होंने किया था। और अनटचेबिलिटी के अगेंस्ट में शुरुआत में जिन्होंने सबसे भयंकर वाला एक बड़ा मिशन की तरह काम किया वो ज्योतिबा फूले ही थे। उसके बाद में बी आर अंबेडकर जो हैं उनका नाम आता है, जो एक तरह से ट्वेंटी सेंचुरी के अंदर खूब उन्होंने काम किया था, लेकिन शुरुआत ज्योतिबा फूले से कही जा सकती है। तो नेक्स्ट इसका आंसर है सी वन एंड थ्री। दूसरा जो है वो गलत क्यों है? देखो दीन बंधु के से जुड़े हुए तो थे फुले, लेकिन असली इसका आंसर है कि इन्होंने इसको फाउंड नहीं किया था, फाउंड किसी और ने किया था, लेकिन ये एक तरह से माउथपीस बन गया था दीन बंधु। अब देखो दलित वर्ड इन्होंने दिया और उसके बाद में ये सेवेंटीज़ में जो है ये वर्ड जो है दलित, ये बहुत पॉपुलर हो गया था, खासकर महाराष्ट्र रीजन के अंदर। अपनी बुक गुलामगिरी में इन्होंने क्रिश्चियन मिशनरीज को thank बोला और ब्रिटिशर्स को भी thanks बोला। इनका मानना ये था कि भाई पहले जितने भी चाहे मुगल्स आए, चाहे पहले के जो भी सिस्टम था, जो लोअर कास्ट हैं और जो आउटकास्ट जितने भी हैं, जो पूरा जो दबे हुए जो ग्रुप्स हैं, जो कमज़ोर जो लोगों का जो एक बहुत बड़ा धड़ा था इंडिया के पॉपुलेशन के अंदर, उनके लाइफ में कोई चेंज नहीं आता था और हर किसी ने उनका जो है उनको दबाया ही था। इवन हिंदुइज्म के अंदर भी जो है काफ़ी उनको यातनाएं झेलनी पड़ी थी। तो वो ये कह रहे हैं कि वो तो पहले से ही गुलामों की ज़िंदगी जी रहे हैं, इंडिया तो अब जो है माना जाए ऑफिशियली गुलाम हुआ ब्रिटिशर्स का, लेकिन ये तो पहले से ही गुलामी की ज़िंदगी जी रहे हैं, इसलिए गुलामगिरी में यही सब बातें इन्होंने कही हैं। बड़ी इंस्पायरिंग चीज़ है। और सत्यशोधक समाज जो है इन्होंने इस्टेब्लिश किया था 1873 में। इसका इंग्लिश में नाम ट्रूथ सीकर सोसाइटी था। तो कई बार इंग्लिश का नाम पूछ लेते हैं आपसे, एग्जाम में पूछा गया था UPSC में एक बार, और बहुत लोगों ने लोग समझ नहीं पाए थे क्या है ये, यही सत्यशोधक समाज ही था, ट्रूथ सीकर सोसाइटी। तो इसमें इन्होंने इन्होंने डिप्रेस ग्रुप्स के लिए काफ़ी काम किया था, विमेन के लिए इन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया था।
सिर्फ जो दलित या सप्रेस ग्रुप्स के लिए ही नहीं, विमेन के लिए इन्होंने बहुत काम किया था। इनकी वाइफ थी सावित्रीबाई फूले, जिन्होंने इंडिया के अंदर गर्ल एजुकेशन को स्टार्ट किया था, वो पायनियर थी उसकी, और अपनी वाइफ को भी इन्होंने ही पढ़ाया था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फिगर रहे हैं हिस्ट्री के अंदर। और UPSC ने शायद सबसे ज़्यादा जिन पर्सनालिटीज़ पे क्वेश्चन पूछे होंगे उनमें या तो अंबेडकर हैं या फूले हैं या महात्मा गांधी हैं, तीन हैं। इनका जो मेंबरशिप थी समाज की उसमें ब्राह्मण्स भी थे और मुस्लिम्स भी थे और गवर्नमेंट ऑफिशियल्स भी थे। दीन बंधु एक मराठी लैंग्वेज का वीकली न्यूज़पेपर था जो पुणे में स्टार्ट हुआ था, ठीक है। कृष्णा राव पांडुरंग भालेकर ने स्टार्ट किया था, लेकिन सत्यशोधक समाज का एक तरह से आउटलेट की तरह ये काम करता था दीनबंधु। इसमें सारी बातें लिखी गई थी। और एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात क्या थी इसकी दीनबंधु की, कि ये पहला न्यूज़पेपर था इंडिया के अंदर जिसने एक्सप्लिसिटली जो लेबर क्लास था इंडिया का उसके बारे में इश्यूज उठाए थे, उनकी प्रॉब्लम्स को उठाया था और पेजेंट्स और वर्कर्स के ग्रीवांसेस को वीकली इन्होंने आर्टिकुलेट तरीके से दिखाया। दीनबंधु तो बहुत फेमस था दीनबंधु उस टाइम पे, और एक ज्वलंत मुद्दे लेके आने वाला पहला न्यूज़पेपर था जो कि दबे हुए सेक्शन से जुड़ा हुआ इशू थे। नेक्स्ट है आर्टिकल 262 कॉन्स्टिट्यूशन का। अब ये पॉलिटी के क्वेश्चंस हैं। क्या ये प्रोवाइड करता है adjudication of inter state water disputes? बिल्कुल करेक्ट है, आर्टिकल दो सौ बासठ में इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट्स की ही बात है। Only Supreme Court is empowered to listen to the inter state water disputes and to decide. ये बात बिल्कुल गलत है। सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट को ये पावर नहीं है। इसके लिए आर्टिकल दो सौ बासठ ने पार्लियामेंट को एम्पावर किया और पार्लियामेंट ने एक्ट पास किए हैं, तो रिवर ट्रिब्यूनल्स बनते हैं इंडिया में, ठीक है। और जो जो स्टेट्स इन्वॉल्व होते हैं वो रिक्वेस्ट करते हैं, उसके बाद ये ट्रिब्यूनल्स बनाए जाते हैं और उसके जो डिसीजंस होते हैं वो बाइंडिंग होते हैं सभी के ऊपर। तो सुप्रीम कोर्ट को अधिकार नहीं है इसके मामले में, ओरिजिनल जो जुरिस्डिक्शन सुप्रीम कोर्ट का इसमें नहीं है। हाँ, लेकिन ये होता है कि कई कोई बोल सकता है कि भाई सुप्रीम कोर्ट में भी मामले चलते तो हैं, वो वो है जो एक स्पेशल केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट में जब मामला जाता है ना कि जिसके अंदर सुप्रीम कोर्ट किसी भी मामले को, मामले के बारे में सुनवाई कर सकता है, क्योंकि वो अल्टीमेट एक जो है जुडिशरी का टावर है, सबसे बड़ा कोर्ट है इंडिया का। तो अगर ऐसा हो कि कहीं पर भी कोई सोल्यूशन नहीं मिल रहा हो या फिर कोई चीज़ ऐसी एक्सेप्टेबल नहीं हो रही हो और वो इंसान के राइट से जुड़ी हुई चीज़ हो या बहुत बड़ा इशू हो, तो स्पेशल केस के अंदर कोई भी मामला सुप्रीम कोर्ट में जा सकता है, लेकिन ओरिजिनली सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाएगा इंटरस्टेट वाटर डिस्प्यूट कोई भी। आंसर इसका होगा ओनली वन ए। ये देखो आर्टिकल दो सौ बासठ एडजुडिकेशन के लिए पार्लियामेंट लॉ लेके आता है और रिवर बोर्ड्स एक्ट आया है, वाटर डिस्प्यूट एक्ट आया है इंडिया में, और ये ट्रिब्यूनल्स बने हैं इंडिया में। ट्रिब्यूनल्स ही सुनते हैं इन सारे इश्यूज को, इनके डिसीजन फाइनल और बाइंडिंग होते हैं दोनों सारी पार्टीज के ऊपर।
ठीक है, नेक्स्ट है कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया, क्या कॉन्स्टिट्यूशन ने एस्टेब्लिश किया है जो कि प्रेसिडेंट के डिस्पोजल पे रखा गया है और बिना कोई पार्लियामेंट के ऑथराइजेशन के अनफोर्सिन एक्सपेंडिचर के लिए क्या इसमें से पैसा निकाला जा सकता है। नेक्स्ट बात है पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया, क्या public account of India executive action से ऑपरेट होता है और बिना किसी पार्लियामेंट्री अप्रोप्रिएशन के क्या इसमें से पैसा जो है वो भुगतान किया जा सकता है? तो देखो ओनली टू करेक्ट है सिर्फ ये वाला जो है पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया, मैंने पहले भी आपको बताया था जब मैंने स्मॉल सेविंग फंड स्कीम्स पढ़ाई थी आपको, उस टाइम पर भी मैंने आपको बताया था कि पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया में ये स्टैब्लिश्ड है और पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया से पैसा निकालने के लिए कभी पार्लियामेंट के लिए ऑथोराइजेशन की जरूरत नहीं पड़ती है, अप्रोप्रिएशन की जरूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि नॉर्मली जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया है, जो आर्टिकल दो सौ छियासठ के अकॉर्डिंग स्टैब्लिश हुआ है consolidated fund of India, article 267 से कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया हुआ है। तो इस, इस सीएफआई से पैसा निकालने के लिए, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकालने के लिए अप्रोप्रिएशन कराना पड़ता है पहले उस पैसे का, उसके बाद ही पैसा निकाला जा सकता है, ऐसे नहीं निकल सकता उससे पैसा। लेकिन पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया से एग्जीक्यूटिव एक्शन से निकल सकता है। अब देखो पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया के बारे में यहाँ पर सारा डिटेल मैंने लिख दिया है। आर्टिकल 266 में ही जो सेकंड पार्ट है उससे ये एस्टेब्लिश होता है पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया। इसके अंदर प्रोविडेंट फंड के deposit, judicial deposit, saving bank के डिपॉजिट, सेविंग बैंक वाले, डिपार्टमेंटल डिपॉजिट, रेमिटेंसेस, ये सब इसमें आते हैं। और स्मॉल सेविंग फंड्स जितने भी हैं इंडिया में उसका पैसा इसमें आता है। ठीक है, जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में नहीं जाता पैसा और इसके लिए स्पेसिफाई होता है वो पैसा इसमें आता है। मतलब जो सीएफआई में जाना होगा वो पब्लिक, पब्लिक अकाउंट में नहीं जाएगा। ठीक है, एग्जीक्यूटिव एक्शन से ऑपरेट होता है, इससे पेमेंट करने के लिए अप्रोप्रिएशन की जरूरत नहीं पड़ती है। अप्रोप्रिएशन बिल लाना पड़ता है ना, बजट के, बजट के टाइम पर आता है appropriation bill, demand of grant आती है, फिर अप्रोप्रिएशन बिल आता है उनके ऊपर, फिर वो पास होता है तो अप्रोप्रिएशन एक्ट बनता है और फिर अनुमति मिलती है कि भाई इतना पैसा आप जो है सीएफआई से निकाल सकते हो। क्योंकि जो पब्लिक अकाउंट का जो फंड होता है उसका जो पैसा होता है वो गवर्नमेंट का नहीं होता है। वो पैसा जैसे मान लो सेविंग बैंक का पैसा उसमें जा रहा है, स्मॉल सेविंग स्कीम्स का जा रहा है, तो वो पब्लिक का पैसा है, वो वापस देना उनको, वो गवर्नमेंट का नहीं है, इसलिए उसके लिए ऑथोराइजेशन की जरूरत नहीं पड़ती है। ठीक है, कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया जो है उसका क्या सिस्टम होता है मैं आपको सीधा बताऊं तो कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया के अंदर जो अभी उसका अमाउंट बढ़ाया भी गया है उसमें ये होता है कि भाई जैसे उसमें कुछ अमाउंट है, वो हमेशा मेंटेन रहेगा। उसमें से अगर ज़रूरत पड़ गई, कंटिजेंसी आ गई, कोई ऐसी कंडीशन आ गई इमरजेंसी वाले, उस, उसमें से पैसा निकाला जाएगा। फिर उसमें से जो पैसा है जो निकला है उतना पैसा कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से निकाल कर उसमें डाला जाएगा। और जब कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से निकालेंगे तो फिर उस टाइम पर जो है ऑथोराइजेशन करवाना पड़ता है पार्लियामेंट का, अप्रोप्रिएशन लाना पड़ता है। इसका मतलब indirectly contingency fund of India में जो पैसा आया है उसकी, उसको निकालने के लिए तो एक बार निकाल लेते हैं, लेकिन उसमें वो पैसा वापस डालना पड़ता है क्योंकि उसको मेंटेन रखना होता है कि इतना जो पैसा है वो उसमें रहेगा ही रहेगा। तो वो पैसा सीएफआई से, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से निकाला जाता है और उसमें से निकालने के लिए फिर ऑथोराइजेशन करवाना पड़ता है। ठीक है, ये देखो इसमें ये डिफरेंसेस भी लिखे हुए हैं, आर्टिकल्स भी बता रखे हैं। ये सब एक बार रिवाइज कर जाना, स्क्रीनशॉट ले जाना मोबाइल के अंदर और लास्ट टाइम ये रिवाइज जरूर कर लेना। नेक्स्ट है स्पेशल पावर्स ऑफ राज्यसभा। और मैं तो ये कहूँगा कि आप एग्जाम हॉल में जाने से पहले जो दो तीन घंटे पढ़ाई करोगे ना, उसमें आप पॉलिटी ही पढ़ना, पॉलिटी और Current Affairs, ये दो चीज़ पढ़ना, क्योंकि इन दोनों में ऐसी चीज़, चीज़ें ऐसी आती हैं कि जो आपने पढ़ी हुई होती हैं वो भूलते भी ज़्यादा हो। तो जितना रिसेंट आपका पढ़ा हुआ होगा शांत दिमाग से, वो आपको एग्जाम में मिल गया तो आपकी बल्ले बल्ले, तीन क्वेश्चन भी मिल गए तो अच्छे मार्क्स होते हैं। ठीक है, तो राज्यसभा की स्पेशल पावर्स के ऊपर है। प्रेसिडेंट को रिमूव, वाइस प्रेसिडेंट को रिमूव करने के लिए रेजोल्यूशन क्या सिर्फ राज्यसभा में ही आ सकता है? बिल्कुल करेक्ट बात है। ऑल इंडिया सर्विसेज जो आर्टिकल 312 में जो मेंशन है, तो उसको क्रिएट करने के लिए क्या राज्यसभा ही, सॉरी, राज्यसभा ही ऑथोराइज कर सकती है पार्लियामेंट को ये क्रिएट करने के लिए, तो ये बात भी करेक्ट है। नेक्स्ट है, पार्लियामेंट को क्या ये ऑथोराइज कर सकती है राज्यसभा ही to make law on a subject enumerated in state list, article 249। तो देखो तीनों ही बात सही है, डी ऑल इसका आंसर होगा। वाइस प्रेसिडेंट को अगर रिमूव करना है, क्योंकि वाइस प्रेसिडेंट जो होता है वो एक्स ऑफिशियल चेयरमैन होता है राज्यसभा का, तो उसको रिमूव करना है तो रेजोल्यूशन राज्यसभा में ही आएगा, लोकसभा में नहीं आएगा। आर्टिकल 67 ये बात बोलता है। 312 में ऑल इंडिया सर्विसेज हैं। इंडिया में ऑल इंडिया सर्विस कौन सी है? Indian administrative service IAS, Indian police service IPS और फॉरेस्ट सर्विस, तीन है ये, ये ऑल इंडिया सर्विस कही जाती हैं तीन। बाकी सेंट्रल सर्विस आती है, आईआरएस है, ये सब जो है ना ये सेंट्रल सर्विस आती हैं। और स्टेट लिस्ट के अंदर कोई चीज़ है उसके ऊपर कानून बनाना है तो उसके लिए जो है ना 249 के अंदर अरेंजमेंट बताया गया है। तो राज्यसभा ही ऑथोराइज करेगा पार्लियामेंट को स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट, सब्जेक्ट पे कानून बनाने के लिए।
ये देखो, ये एक्सक्लूसिव या स्पेशल पावर्स हैं जो लोकसभा एंजॉय नहीं करता है, ये वो यहाँ पर सारी दे रखी हैं, ठीक है। स्टेट लिस्ट वाले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट पे कानून बनाना, ऑल इंडिया सर्विस के रिगार्डिंग, वाइस प्रेसिडेंट को रिमूव करने के रिगार्डिंग, ठीक है। एक और चीज़ है कि जैसे मान लो नेशनल इमरजेंसी को का प्रोक्लेमेशन आया हुआ है और लोकसभा डिसॉल्व हो गई है, ठीक है, और उसको मान लीजिए अप्रूवल पेंडिंग है, फिर से उसका अप्रूव करना है, या फिर इमरजेंसी चल रही है और उस टाइम पर लोकसभा डिसॉल्व हो चुकी है और राज्यसभा ही अकेली बची है, तो राज्यसभा के अप्रूवल से भी वो कंटिन्यू रहेगी, ठीक है। ये भी एक चीज़ होती है। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, ब्रिटिश सिस्टम में भी ऐसा होता है, बाई कैमरल, कैमरल सिस्टम है कि house of commons, house of lords. India में लोकसभा है, वहां पर हाउस ऑफ कॉमन्स है, इंडिया में राज्यसभा, वहां पर हाउस ऑफ लॉर्ड्स है। तो हाउस ऑफ लॉर्ड्स जो है ना, वो ब्रिटिश सिस्टम में ज़्यादा कमज़ोर है इंडिया के कंपैरिजन में। लेकिन जो अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो सेनेट है, सेनेट जो है वो स्ट्रांग है इंडिया से, ठीक है। तो इंडिया में, इंडिया बीच में है, अमेरिका वाला ज़्यादा स्ट्रांग होता है सेनेट जो अपर हाउस है, और ब्रिटेन वाला जो अपर हाउस होता है हाउस ऑफ लॉर्ड्स, वो इंडिया वाले से वीक होता है। ये भी आप ध्यान रखना। अनइक्वल स्टेटस कहाँ कहाँ था लोकसभा से, जहाँ पर लोकसभा को ज़्यादा एक तरह से पावर दी गई है, तो एक तो मनी बिल के रिगार्डिंग है, मनी बिल लोकसभा में ही पेश हो सकता है, और राज्यसभा जो है वो अमेंड भी नहीं कर सकता, ना रिजेक्ट कर सकता मनी बिल को, सजेस्ट कर सकता है कोई चेंजेस, वो माने तो माने लोकसभा, नहीं तो नहीं माने, और वो पास भी कर देंगे। जॉइंट सिटिंग जब होती है तो लोकसभा का स्पीकर ही उसको प्रिसाइड करता है, ठीक है। बजट को सिर्फ डिस्कस कर सकता है राज्यसभा, उस पर वोट नहीं कर सकता है डिमांड्स फॉर ग्रांट्स पे। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो मैंने सारी लिख दी हैं पीडीएफ के अंदर, और इनको आप रिवाइज कर लेना। नेक्स्ट है इंडियन पार्लियामेंट की सोवरेनिटी को प्रूव करने वाले फैक्टर्स कौन से हैं। तो क्या इंडिया की पार्लियामेंट सोवरेन है? ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, समझने की बात है। देखो सोवरेनिटी का नाम देखेंगे, इंडिया का नाम देखेंगे, हम सोचेंगे सब सब बात करेक्ट है, लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है इंडियन पार्लियामेंट। इंडिया की पार्लियामेंट सोवरेन नहीं है, भारत का देश, भारत देश जो है वो सोवरेन है, इंडिया की पार्लियामेंट सोवरेन नहीं है, अपने मनमर्जी से डिसीजन नहीं ले सकती है, क्योंकि इंडिया में एक लॉ ऑफ द लैंड है, सुप्रीम जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है वो लॉ ऑफ द लैंड है, उसके हिसाब से पार्लियामेंट काम करती है, अपने हिसाब से नहीं करती है मनमर्जी से। तो जो मनमर्जी कर सकता है वही सोवरेन है, इंडिया की पार्लियामेंट मनमर्जी नहीं कर सकती है। क्यों? क्योंकि रिटर्न नेचर है, एक तो कॉन्स्टिट्यूशन लिखा हुआ है, जैसे ये जो कैरेक्टर्स है ना जो फेडरल सिस्टम में होते हैं, जैसे written nature of the constitution America में भी है, इंडिया में भी है। तो इंडिया में जो फेडरल कैरेक्टर उसमें एक चीज़ आती है कि रिटर्न नेचर है कॉन्स्टिट्यूशन का, लिखा हुआ है, दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान हमारा है और उसके हिसाब से ही सब काम होते हैं, लॉ ऑफ द लैंड है। तो ये चीज़ जो है ना, बताती है कि इंडियन पार्लियामेंट सोवरेन नहीं है, तो इसका मतलब ये गलत हो गया, ये प्रूव नहीं करता है। फेडरल सिस्टम, फेडरल सिस्टम तो इंडियन पार्लियामेंट के एक तरह से अगेंस्ट हो गया ना, क्योंकि फेडरल का मतलब है कि सब स्टेट्स को ज़्यादा ऑटोनॉमी देना, एक तरह से उसका मतलब ये होता है। लेकिन इंडिया की पार्लियामेंट तो एक इंडिया की एकता को एक तरह से सिंबलाइज करती है, सेंट्रलाइज टेंडेंसी ज़्यादा है इंडिया में, इसलिए पार्लियामेंट तो उसका एक सिंबल हो गया सेंट्रलाइजेशन का। फेडरल सिस्टम तो उसका जस्ट उल्टा होता है। जुडिशियल रिव्यू, जुडिशियल रिव्यू क्या होता है कि भाई पार्लियामेंट ने कोई कानून बनाया और उसका जुडिशियल रिव्यू भी हो सकता है, अगर मान लीजिए वो फंडामेंटल राइट के अगेंस्ट जा रहा है तो उसको सुप्रीम कोर्ट जो है नल एंड वॉइड घोषित कर सकता है, हाई कोर्ट भी कर सकता है। इसका मतलब जुडिशियल रिव्यू हो सकता है, पार्लियामेंट ने कोई कानून बनाया उसका जुडिशियल रिव्यू हो सकता है, तो इसका मतलब ये भी पार्लियामेंट की सोवरेनिटी के अगेंस्ट हो गई ये बात। लास्ट है फंडामेंटल राइट्स। पार्लियामेंट ने जो कानून बनाया अगर वो फंडामेंटल राइट के अगेंस्ट जा रहा है तो वो नल एंड वॉइड घोषित हो सकता है, मतलब कि पार्लियामेंट का बनाया हुआ कानून कैंसिल भी हो सकता है। इसका मतलब फिर पार्लियामेंट सोवरेन कहाँ हुई? सोवरेन तो ब्रिटिश पार्लियामेंट होती है, जिसने जो डिसाइड कर लिया, जो लॉ पास कर दिया, वैसे ही काम होगा। ऐसे बोलते हैं ना कि it can do anything, British parliament can do anything except changing a man to a woman. मतलब कि आदमी को औरत या औरत को आदमी बनाने के अलावा ब्रिटिश के पार्लियामेंट कुछ भी कर सकती है ब्रिटेन की, क्योंकि वो सोवरेन है। लेकिन इंडिया के पार्लियामेंट सोवरेन नहीं है, इसलिए आंसर इसका होगा डी नन। ये चीज़ें बहुत आ, समझाने की एक्सप्लेनेशन की हैं, और अभी मैं जब Civil Service का स्टार्ट करूंगा तो उसमें ये सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में आराम आराम से समझाऊंगा। बहुत इंपॉर्टेंट है इंडिया की पॉलिटी, और जो सिलेबस है इंडियन पॉलिटी का बहुत वास्ट है, बहुत समझने वाला है। जल्दी जल्दी हम इसको समझ नहीं सकते, हम बस रिवाइज कर रहे हैं इंपॉर्टेंट चीज़ों को। आपके एग्जाम में आ जाएँ तो आप जो है एकदम से ब्लैंक ना हो जाओ और गलत ना कर दो, क्योंकि गलत भी कर देते हैं पॉलिटी में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन गलत होते हैं स्टूडेंट से, क्योंकि उनको लगता है कि हाँ मेरे को याद है और वो गलत हो जाएगा, क्योंकि बहुत बारीक सा डिफरेंस होता है चीज़ों के अंदर। तो ये ब्रिटिश पार्लियामेंट से जुड़ा हुआ कॉन्सेप्ट है doctrine of sovereignty of parliament, क्योंकि वहां पर रिटन कॉन्स्टिट्यूशन नहीं होता है, लॉ ऑफ द लैंड नहीं है ब्रिटेन के अंदर, लॉज हैं वहां पर जो है लॉज वो हैं जो पार्लियामेंट ने बनाए हैं, इस तरह से है। लेकिन इंडिया में जो लॉ ऑफ द लैंड जैसे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वैसे वहां पर नहीं है। वहां का कॉन्स्टिट्यूशन ना तो लिखा हुआ है, ना तो लिखित है, और ना ही वो fundamental law of the land है। फंडामेंटल वहां की पार्लियामेंट ही है, ठीक है। वहां पर जुडिशरी जो है ना पार्लियामेंट के लॉ को इनवैलिड नहीं कर सकती है। जुडिशरी वहां पर भी है, लेकिन वो पार्लियामेंट के बने हुए कानून को इनवैलिड नहीं बता सकते हैं।
तो ये चीज़ है। नेक्स्ट ये सारी चीज़ें बता रखी हैं, federal system government, judicial review वाला, फंडामेंटल राइट्स वाला, ये सारे। नेक्स्ट है पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमिटीज़, इसका नाम हम सुनते हैं। कौन सी कौन सी पीएससीज होंगी? Estimate committee, ethics committee, joint committee on office of profit और बिजनेस एडवाइजरी कमेटी। देखो इसके छह ग्रुप्स हैं, कैटेगरीज हैं पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमिटीज़ की, और उनमें अलग अलग कैटेगरीज में ये सब आते हैं। तो डी ऑल इसका आंसर होगा। यहाँ पे हम देखते हैं पार्लियामेंट्री कमेटी कौन सी होती है। ये वो कमेटी है जो हाउस इलेक्ट करता है या अपॉइंट की जाती है स्पीकर के द्वारा, चेयरमैन के द्वारा, दोनों हाउस में, मतलब इनको कह सकते हैं हम। लेकिन जो कंसल्टेटिव कमेटी होती है ना, उसमें भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, लेकिन वो पार्लियामेंट्री कमेटी नहीं होती है, क्योंकि ये परमानेंट नहीं है और ये वाले कैरेक्टर्स नहीं होते हैं। कंसल्टेटिव कमिटीज पीएससीज नहीं होती हैं। एक तो ये लाइन आपको याद रखनी है। नेक्स्ट है पीएससीज दो तरह की होती हैं, एक तो स्टैंडिंग कमेटी और ad hoc committee. Standing committee जो होती है वो एक परमानेंट सिस्टम उनमें होता है कि वो हर साल या फिर पीरियोडिकली जो है वो कॉन्स्टिट्यूट की जाएंगी, लेकिन एडहॉक कमेटी हर साल या पीरियोडिकली कॉन्स्टिट्यूट नहीं होती है, स्टैंडिंग कमिटीज होती हैं। अब पीएससीज में देखो छह तरह की होती हैं। फाइनेंशियल कमेटी होती है पहली तो, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसमें public account committee, estimate committee, committee on public undertaking ये आती है। दूसरी होती है डिपार्टमेंटल स्टैंडिंग कमिटीज, डीएससीज, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लॉज जब बनते हैं तो इनका बहुत इंपॉर्टेंट काम होता है। कमेटी टू इंक्वायर, इसमें ये आती है एथिक्स कमेटी, प्रिविलेज वाली, पिटिशन वाली, और ये छह हैं, इसमें सब दे रखी है, मतलब जो क्वेश्चन में थी वो सारी ही पीएससीज हैं, स्टैंडिंग कमिटीज हैं। नेक्स्ट है पीएससी के बारे में करेक्ट आपको बताना है, पब्लिक अकाउंट कमेटी के बारे में बहुत क्वेश्चंस इससे पूछे जाते हैं UPSC के एग्जाम में। तो क्या मेंबर्स का टर्म ऑफ ऑफिस एक साल का होता है? करेक्ट बात है, सही बात है। मिनिस्टर क्या कोई इसका मेंबर नहीं बन सकता है? ये बात भी करेक्ट है। तीसरा, कैग को क्या इसका गाइड, फ्रेंड और फिलोसोफर कहते हैं? ये बात बिल्कुल करेक्ट है। बिल्कुल जहां पर भी आप कैग और पीएससी को देखो तो वहां कोई ना कोई रिलेशन जरूर मिलेगा, क्योंकि कैग जो होता है उसका गाइड, फ्रेंड और फिलोसोफर होता है। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जो है कैग की रिपोर्ट्स को ही स्क्रूटनाइज करती है। तो डी ऑल इसका आंसर होगा। हमने अभी पढ़ा था पब्लिक अकाउंट कमेटी जो है वो फाइनेंशियल कमिटीज़ में आती है, पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी है ये। 1921 में बनी थी सबसे पहले, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के आधार पर यह बनाई गई थी। इसमें 22 मेंबर्स होते हैं, 15 लोकसभा से आते हैं, 7 राज्यसभा से आते हैं, मतलब दोनों सदन से इसमें मेंबर होते हैं, और प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के सिस्टम के आधार पर इनडायरेक्टली इलेक्ट होते हैं, ठीक है। एक साल का टर्म होता है, कोई भी मिनिस्टर इसका मेंबर नहीं बन सकता है, ठीक है। और 1967 के बाद से एक सिस्टम चल रहा है, कन्वेंशन चल रहा है, मतलब एक रूल नहीं है, कन्वेंशन चल रहा है कि इसका जो चेयरमैन होता है वो ऑपोजिशन पार्टी से ही आता है।
हमेशा। तो एक तरह से बैलेंस भी करता है ये गवर्नमेंट को। तो जो कैग की एनुअल ऑडिट रिपोर्ट होती है ना, उसको ये कमेटी एग्जामिन करती है, क्योंकि प्रेसिडेंट जो है इन रिपोर्ट्स को पार्लियामेंट के सामने रखता है और उसके बाद में पब्लिक अकाउंट कमेटी इसको स्क्रूटनाइज करती है, ठीक है, कि ये कैसा खर्चा कैसे हुआ है। खर्चा तो हो जाता है पहले ही, खर्चा आ, खर्चा कैसे होगा या उसके ऊपर कोई कंट्रोल पीएससी का नहीं होता है। खर्चा होने के बाद भी वो स्क्रूटनाइज कर जरूर करते हैं कि कैसे कैसे हुआ है, लीगल तो हुआ है ना, और आ, कोई टेक्निकल इरेगुलरिटी तो उसमें नहीं है। ये सब काम पीएससी का होता है। इसमें कैग इसको असिस्ट करता है, इसलिए कैग को गाइड फ्रेंड ऑफ फिलोसोफर बोलते हैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का। और भी इसके डिटेल्स हैं जो आप इसमें पीडीएफ में जरूर से पढ़ लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट का जुरिस्डिक्शन क्या ग्रेटर होता है, बड़ा होता है इसके प्रेडेसेसर से? अब ये प्रेडेसेसर कौन है? देखो, इससे पहले जो हाईएस्ट कोर्ट ऑफ अपील होता था वो ब्रिटिश प्रिवी काउंसिल होती थी, जिसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने रिप्लेस किया, ठीक है। तो ये बात करेक्ट है। नेक्स्ट, सेंट्रल गवर्नमेंट ऑथराइज्ड होती है नंबर ऑफ जजेस जो होता है सुप्रीम कोर्ट के अंदर उसको इंक्रीज या डिक्रीज करने के लिए। तो क्या ये बात करेक्ट है? ये बात सरासर गलत है। ये अधिकार सेंट्रल गवर्नमेंट को नहीं है, ये पार्लियामेंट को होता है अधिकार, ठीक है। आंसर इसका होगा ओनली वन। ये देखो, 28 जनवरी 1950 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया को इनॉग्रेट किया गया था आज़ादी के बाद में। तब तक हाईएस्ट कोर्ट ऑफ अपील जो था वो ब्रिटिश प्रिवी काउंसिल थी, ठीक है, हाईएस्ट कोर्ट ऑफ अपील। और वैसे इससे पहले फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया जो था, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के हिसाब से एस्टेब्लिश हुआ था। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ बंगाल जो है वो तो बहुत पहले जो वॉरेन हेस्टिंग्स का टाइम था उस टाइम पर ही एस्टेब्लिश हो गया था चार्टर एक्ट के द्वारा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की यहाँ पर बात चल रही है। पार्ट फाइव में 124 से लेकर एक के जो आर्टिकल्स हैं वो डील करते हैं सुप्रीम कोर्ट के इंडिपेंडेंस, जुरिस्डिक्शन, पावर और प्रोसीजर्स से। पार्लियामेंट को ऑथराइजेशन दिया हुआ है कि वो रेगुलेट कर सकता है इनको, ठीक है। अभी जो है प्रेजेंट में चौंतीस जजेस हैं, एक चीफ जस्टिस और तैंतीस अदर जजेस। तो ये जो नंबर है वो पार्लियामेंट ने चेंज किया था, सुप्रीम कोर्ट अमेंडमेंट एक्ट आया था 2019 में, उसके द्वारा, मतलब अमेंडमेंट करना पड़ता उसके बाद चेंज होता, और ये अमेंडमेंट पार्लियामेंट ही कर सकती है। ओरिजिनली सुप्रीम कोर्ट के अंदर आठ थे टोटल जजेस, एक चीफ जस्टिस और सात पाइन जजेस, लेकिन ये आज चौंतीस हैं।
ठीक है, अलग अलग टाइम पर इसका नंबर जो है वो चेंज किया गया है। नेक्स्ट है, सुप्रीम कोर्ट का जज क्या अपने ऑफिस से रिमूव किया जा सकता है by an order of the president? President का ऑर्डर तो आता है, तो प्रेसिडेंट जो है इस ऑर्डर को इशू करता है, रिमूवल ऑर्डर को, only on the advice of council of ministers headed by prime minister. नहीं, ऐसा नहीं है। ये सरकार, जो भारत की सरकार है और मेनली जो council of minister headed by prime minister जो होता है, क्या उसके एडवाइस पे ये कर सकता है प्रेसिडेंट? कभी नहीं। इसके लिए एक प्रोसीजर है इंपीचमेंट का, सुप्रीम कोर्ट के जज का, और उसके अंदर पार्लियामेंट का अप्रूवल चाहिए होता है, उसमें जो स्पेशल मेजोरिटी से पास करना पड़ता है, तो पूरा एक उसका मोशन होता है। तो ये गलत है। दूसरा जो है, रिटायर्ड जजेस जो हैं वो प्रोहिबिट किए गए हैं फ्रॉम प्लीडिंग और एक्टिंग इन एनी कोर्ट और before any authority within और outside the territory of India. तो देखो, ये सेंटेंस बड़ा आपको ध्यान से समझना है, ये मैंने जानबूझ के इस तरह से लिखा है क्योंकि इसमें एक बहुत छोटी सी चीज़ है जिसके कारण ये सेंटेंस गलत हो जाता है। आप नॉर्मली जब पढ़ते हो, तैयारी करते हो, तो आप चीज़ों को समझते हो, कुछ ग्राउंड्स उसके समझते हो कि भाई उसको अलाउ नहीं किया गया है ताकि वो, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट पे रह चुका है, इसके बाद वो किसी को फेवर ना कर दे, उसका कोई मिसयूज़ ना करे उस नॉलेज का, उस स्टेचर का, इसलिए उसको बाहर किया जाता है कि वो इंडिया में कहीं पर कहीं और जो है वो एक वकील की तरह काम नहीं कर सकता है, क्योंकि इतने बड़े ऑनर पे काम करने के बाद में दूसरी जगह पर काम करना उसके लिए एक इंसल्ट की तरह होगा। लेकिन इसमें लिखा हुआ है विद इन और outside the territory of India. ये जो लिखा हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन में वो ये कहता है कि within the territory of India, outside की बात नहीं लिखी हुई है। Within the territory of India जो है वो अलाउड नहीं है, बार किया गया है, प्रोहिबिट किया गया है। तो ये भी गलत हो गया, आंसर डी नन इसका हो गया। ये देखो, प्रेसिडेंट के ऑर्डर से रिमूव होता है, लेकिन जो ऑर्डर आता है वो आता है कि जब प्रेसिडेंट को जो है पार्लियामेंट एड्रेस करे और उसके अंदर दोनों हाउस पार्लियामेंट के जो हैं वो स्पेशल मेजोरिटी से पास करें, उसके लिए रिमूवल मोशन जो है सबसे पहले प्रोसीजर क्या होता है उसका, वो प्रोसीजर जो है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर प्रॉपरली ओरिजिनली नहीं लिखा गया है। ये जजेस इंक्वायरी एक्ट जो है उसने प्रोसीजर बताया कि अगर सुप्रीम कोर्ट के जज को रिमूव करना है तो क्या प्रोसीजर होगा इंपीचमेंट का। पहले तो लोकसभा के मिनिमम सौ मेंबर और राज्यसभा के अगर हैं तो पचास मेंबर मिनिमम जो है वो अपने रेस्पेक्टिव स्पीकर या चेयरमैन को जो है एक रिमूवल मोशन साइन करके देंगे। मतलब अगर लोकसभा में अगर आ रहा है ये मोशन तो सौ मेंबर देंगे, राज्यसभा में आ रहा है तो पचास मेंबर देंगे साइन करके रिमूवल मोशन। उसके बाद में भी स्पीकर या चेयरमैन इसको एक्सेप्ट कर सकता है और रिजेक्ट भी कर सकता है, ठीक है, रिफ्यूज भी कर सकता है उसको एडमिट करने से।
और उसके बाद तीन मेंबर की कमेटी बनाएगा स्पीकर या चेयरमैन, उसको चार्जेस को इन्वेस्टिगेट करने के लिए। उस कमेटी के अंदर चीफ जस्टिस होगा या फिर सुप्रीम कोर्ट का जज होगा, चीफ जस्टिस एक हाई कोर्ट का होगा और एक डिस्टिंग्विश्ड जूरिस्ट होगा, ये तीन होंगे इस कमेटी में। वो इस इन्वेस्टिगेशन करेंगे और वो जांच करेंगे कि भाई ये एलिगेशन सही है कि नहीं है। उसके बाद में अगर मिसबिहेवियर या इनकैपेसिटी, इन दो ग्राउंड्स के ऊपर वो गिल्टी माना जाता है तो उसके बाद में मोशन आगे बढ़ता है और फिर वो दोनों हाउस में पास होता है स्पेशल मेजोरिटी से। मतलब कि जो प्रेजेंट एंड वोटिंग है उसका तो, उसका तो टू थर्ड और साथ में ये जो टू थर्ड है ये उसकी जो टोटल कैपेसिटी है दोनों मतलब इंडिविजुअल हाउस की, उसके 50% से ऊपर होने चाहिए ये। मतलब प्रेजेंट वोटिंग का टू थर्ड तो होने ही चाहिए, लेकिन जो मेंबरशिप हाउस की उसकी भी मेजोरिटी होनी चाहिए। ये दोनों कंडीशन जब फुलफिल होंगी तब वो पास होगा और उसके बाद प्रेसिडेंट जो है वो रिमूवल का और जो ऑर्डर है वो पास करेगा। ठीक है। और रिटायर्ड जजेस within the territory of India बाद में कहीं प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं। आउटसाइड की बात नहीं लिखी गई है, within the territory of India लिखा गया है। नेक्स्ट है जुडिशियल रिव्यू का स्कोप इंडिया में जो है वो यूएसए से नैरोअर है और भी संकुचित क्या है, तो ये बात बिल्कुल करेक्ट है। जुडिशियल रिव्यू की अगर बात करें तो अमेरिका से हमने बहुत चीज़ें फॉलो करी हैं। अमेरिका का जुडिशियल रिव्यू सिस्टम बहुत ही स्ट्रॉन्ग है और कोई भी लॉ जब पास होता है अमेरिका में तो सुप्रीम जो वहाँ का जो कोर्ट है वो जो फेडरल कोर्ट है वो उसको नल एंड वॉइड घोषित कर सकता है एक तो सब्सटैंशियल ग्राउंड पे। जैसे इंडिया में क्या होता है कि जैसे मान लो कि फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट जा रहा है या बेसिक स्ट्रक्चर के अगेंस्ट कोई लॉ जा रहा है तो उसको उन ग्राउंड्स के ऊपर supreme court null and void कर सकता है, लेकिन रीजनेबल होने के ग्राउंड के ऊपर नहीं कर सकता है इंडिया का सुप्रीम कोर्ट। लेकिन वहां का कोर्ट कर सकता है कि ये रीजनेबल भी नहीं है ये लॉ, तो भी उसको कैंसिल किया जा सकता है। तो ये जो रीजनेबल होने का जो ग्राउंड है ना इंडिया में नहीं है, लेकिन वहां पर है, मतलब एडिशनल है वहां पर। तो ये चीज जो है पावर बड़ी है वहां के जुडिशियल रिव्यू की। ठीक है। बेसिक स्ट्रक्चर है, बेसिक फीचर कॉन्स्टिट्यूशन का जो डॉक्ट्रिन है उसको नाइन्थ स्केड्यूल से जोड़ा गया था, ये बात गलत है। ओनली वन इसका करेक्ट आंसर होगा। केशवानंद भारती केस हुआ था उन्नीस सौ तिहत्तर में, तब ये चीज़ जो है सुप्रीम कोर्ट ने बताई थी, नाइन्थ स्केड्यूल में नहीं जोड़ा गया था इसको। हालांकि इसका रिलेशन है इससे इनडायरेक्ट नाइन्थ स्केड्यूल का, ये सारे डिबेट जो है उसी से जुड़ी हुई थी, लेकिन ये नाइन्थ स्केड्यूल से नहीं जोड़ा गया था बेसिक फीचर।
सारी बातें यहाँ पर लिखी हुई हैं, मैंने आपको समरी समझा दी है, पीडीएफ में आप एक बार पढ़ लेना, ठीक है। तो ये कहता है कि जो अमेरिकन प्रिंसिपल है जुडिशियल सुप्रीमेसी का, क्योंकि वहाँ पर कोर्ट सबसे स्ट्रांग है, तो जुडिशियल सुप्रीमेसी का जो अमेरिकन प्रिंसिपल है वो इंडिया में भी रिकॉग्नाइज किया हुआ है, लेकिन लिमिटेड है, वो एकदम वैसा का वैसा नहीं है, उतना स्ट्रांग नहीं है अमेरिका जितना। और ना ही हम फॉलो करते हैं ब्रिटिश प्रिंसिपल पार्लियामेंट्री सुप्रीमेसी का, मतलब हम दोनों के बीच में चलते हैं, ना तो हम हमारी पार्लियामेंट सुप्रीम है, हमारा तो कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम है, और ना ही हमारा जुडिशियल जुडिशियल सुप्रीमेसी है हमारी, जो कि अमेरिका में है। दोनों के बीच का है, दोनों का सिंथेसिस है इंडिया में। ये देखो बेसिक फीचर की बात जो है, डॉक्ट्रिन जो इसका आया था वो 24 अप्रैल 1973 में केशवानंद भारती केस के अंदर लैंडमार्क वर्डिक्ट में सुप्रीम कोर्ट ने प्रोपाउंड किया था। नेक्स्ट है गवर्नर का जो ऑफिस है, क्या वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर एक एम्प्लॉयमेंट नहीं है? क्या ये एक इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के कंट्रोल में और उसके सबॉर्डिनेट होता है? तो ये बात देखो, इसमें तीन बातें लिखी गई हैं, एक क्वेश्चन नहीं है, एक सेंटेंस में ही तीन चार क्वेश्चन है यहाँ पर। गलत है ये लाइन, क्यों? ये बात तो करेक्ट है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर कोई एम्प्लॉयमेंट नहीं है, ये एक इंडिविजुअल कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस है, ये बात करेक्ट है, ये दोनों दोनों क्लॉज सही हैं। लेकिन तीसरी जो बात है कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट के सबॉर्डिनेट और उसके कंट्रोल में एक ये होता है ऑफिस, तो ये बात गलत है। ये एक इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस अगर है तो वो सबॉर्डिनेट कैसे हो सकता है? तो कॉन्ट्राडिक्शन है सेंटेंस के अंदर ही, लॉजिक भी लगाओगे तो भी सही कर सकते हो, तो ये बात गलत है। दूसरा, during his term of office he is immune from any criminal proceedings even in the respect of his personal acts, he can not be arrested और इम्प्रिजन्ड। ये होता है। जो ओथ होती है वो उस स्टेट का जो हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस है वो एडमिनिस्टर करता है, प्रेसिडेंट नहीं करता है, ठीक है। तो ये बात गलत है तीसरी, तो ओनली टू करेक्ट आंसर होगा सी। अब देखो जो चीज़ें हैं गवर्नर के ऊपर मैंने ज़्यादा डाली हैं क्योंकि बहुत सारे कन्फ्यूजन्स और क्वेश्चंस दोनों गवर्नर वाले इशू से जुड़े हुए होते हैं, बहुत क्वेश्चंस आते हैं और सबसे ज़्यादा लोग गलत भी गवर्नर वाले क्वेश्चंस ही करते हैं। तो मैंने बहुत कुछ इसमें डाल दिया है और एक बार इसको ज़रूर से रिवाइज कर लेना, instead of reading whole chapter एक बार इसको सारा पढ़ लेना, ठीक है, पीडीएफ जो है। नेक्स्ट है governor holds office for a term of five years from the date on which he enters upon his office. However, this term of five years is subject to the pleasure of the president. देखो बिल्कुल बात करेक्ट है, इंडिया के अंदर गवर्नमेंट जब चेंज होती है नॉर्मली तो गवर्नर्स भी जो हैं वो चेंज कर दिए जाते हैं, क्योंकि वो अपने हिसाब से जो केंद्र सरकार है वो नॉर्मली रखती है। ये पैटर्न देखा जाता है इंडिया के अंदर नॉर्मली।
इसका मतलब सिक्योरिटी तो टेनर की नहीं है, हटा हटा दिया जाता है पहले भी। तो नॉर्मली ये बात करेक्ट है कि पाँच साल का होता है, लेकिन प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट होता है, warrant under hand and seal, ये जो फ्रेज लिखा जाता है ना, ये वो लागू होता है इसके ऊपर। कभी भी रिमूव कर सकते हैं, ट्रांसफर किसी और स्टेट में भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है किन्हीं दो मेंबर्स को वो नॉमिनेट कर सकते हैं स्टेट लेजिस्लेचर के अंदर असेंबली में एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से, तो ये बात गलत है, ये तो सेंटर में लागू होती है, प्रेसिडेंट करता है। नेक्स्ट है डिस्ट्रिक्ट जजेस को अपॉइंट करना, पोस्टिंग करना, प्रमोशन करना in consultation with the high court, तो ये बात करेक्ट है। तीसरी बात करेक्ट है, जो सबॉर्डिनेट कोर्ट्स कहे जाते हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो होते हैं, उसके अंदर स्टेट हाई कोर्ट से कंसल्ट करके और जो अपॉइंटमेंट होते हैं, पोस्टिंग होती है, ये सब गवर्नर करता है स्टेट का। ठीक है, तो पहला सही है, तीसरा सही है, दूसरा इसमें गलत है। ये देखो, he may be removed by president at any time, और जो प्रेसिडेंट का प्लेजर बोला जाता है ये जस्टिफिएबल भी नहीं है, इसके ऊपर क्वेश्चन नहीं कर सकता कोई भी। तो कोई सिक्योरिटी नहीं होती है टर्म की, नहीं कोई फिक्स टर्म होता ऑफिस का। हाँ, ये बोला जाता है कि पांच साल तक के लिए ऑफिस का टर्म होता है, लेकिन ये प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट यहां पर लागू होती है और वो कभी भी रिजाइन भी कर सकता है गवर्नर, और प्रेसिडेंट को जो है उसका रेजिग्नेशन लेटर जो है वो एड्रेस होता है। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने उन्नीस सौ उनासी में ये चीज़ क्लैरिफाई करी थी कि ये कोई एम्प्लॉयमेंट नहीं है सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है मनचाहे ट्रांसफर्स और रिमूवल होते थे, अपॉइंटमेंट रिमूवल ये सब होते थे गवर्नर के, अभी भी हो, होते हैं, उस टाइम ज़्यादा ही होते थे। तो ये बात क्लैरिफाई की गई थी कि ये कोई एम्प्लॉयमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर नहीं है कि जैसे कोई और गवर्नमेंट सर्विस सर्वेंट्स के ट्रांसफ़र वगैरह होते हैं तो वैसे गवर्नर के साथ जो है करना उचित नहीं है। ये पॉइंट सारे पढ़ लेना, बहुत सारा मैटर मैंने गवर्नर के ऊपर डाल दिया है। नेक्स्ट है, governor can not reserve the money bill for the consideration of the president as it is introduced in the state legislature with previous permission. देखो, जब हम पढ़ते हैं मनी बिल के बारे में, आर्टिकल 110, 111, 112 ये जो है फाइनेंशियल मैटर्स के ऊपर हैं और 110 मनी बिल होता है। तो ये जो कंडीशन होती है ना कि प्रायर कंसेंट से ही वो आता है पार्लियामेंट में, तो प्रेसिडेंट के प्रायर कंसेंट कंसेंट से आता है मनी बिल, और कोई बिल मनी बिल होगा कि नहीं होगा ये स्पीकर जो है वो बताता है, वो एंडोर्स करता है कि हाँ इसको मनी बिल मान सकते हैं। जैसे आधार वाले बिल के ऊपर बहुत कंट्रोवर्सी उठी थी 2016 में, तो यही चीज़ सेम स्टेट में लागू होती है कि गवर्नर के प्रायर कंसेंट से ही वो आता है। लेकिन लेकिन गवर्नर वाले केस के अंदर एक चीज लागू होती है कि वो कोई भी बिल को रिजर्व रख सकता है प्रेसिडेंट के लिए, तो ये बात कहना गलत होगा कि वो रिजर्व नहीं रख सकता है। नेक्स्ट है, ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर जो है वो डिस्क्रिशनरी नहीं होती है।
It means that he can promulgate or withdraw any an ordinance only on the advice of central government. देखो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है प्रैक्टिकली जहां देखा जाता है, हम बात रूल्स या प्रोसीजर की नहीं कर रहे हैं, नॉर्मली ये देखा जाता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है आ, जैसा चाहती है नॉर्मली स्टेट्स वैसा फॉलो करना चाहिए स्टेट्स को, और गवर्नर उसमें असिस्ट करता है। तो एजेंट तो होता है सेंट्रल गवर्नमेंट का गवर्नर स्टेट के अंदर, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट की एडवाइस से ऑर्डिनेंस नहीं आते हैं, प्रोमलगेट नहीं होते हैं। वो तो वही सिस्टम होता है जो सेंटर में होता है वही स्टेट में होता है कि council of minister headed by prime minister वो आ, जो है एडवाइस करते हैं और फिर ऑर्डिनेंसेस आते हैं। तो ये बात गलत है। तीसरी, he can not pardon a death sentence, ये बात करेक्ट है, पार्डन नहीं कर सकता है डेथ सेंटेंस को, जो है आ, घर भेजने का अधिकार नहीं है गवर्नर को, ये प्रेसिडेंट के पास ही ये पावर होती है। ठीक है, तो आंसर क्या इसका होगा, three only. Even, even if the state law prescribes for death sentence, the power to grant pardon lies with the president, not on the governor. But the governor can suspend, remit or commute the death sentence. Death sentence को जैसे कि कम्यूट करना, आजीवन कारावास में बदलना, वो कर सकता है गवर्नर, लेकिन पार्डन नहीं कर सकता, पूरा क्षमा नहीं कर सकता, उसको घर नहीं भेज सकता। ठीक है, इसलिए डी थ्री ओनली इसका आंसर होगा। डिटेल्स इसमें है, हर ऑर्डिनरी बिल के रिगार्डिंग क्या प्रेसिडेंट के गवर्नर के पास ऑप्शन होते हैं, चार ऑप्शन होते हैं। या तो असेंट दे सकता है, उसके बाद वो एक्ट बन जाएगा, या फिर विदहोल्ड कर सकता है असेंट को, बिल एंड हो जाएगा, या फिर रिकंसिडरेशन के लिए हाउस को दोबारा भेज सकता है, ठीक है, विधानसभा को दोबारा भेज सकता है गवर्नर, और सस्पेंसिव वीटो भी वो यहाँ पर एंजॉय करता है। ठीक है, चौथा उसके पास ऑप्शन होता है कि वो प्रेसिडेंट के कंसिडरेशन के लिए रिजर्व रख सकता है। मनी बिल के केस के अंदर तीन ऑप्शन होते हैं, एसेंट दे देगा जो है वो एक्ट बन जाएगा फिर वो बिल, या फिर विदहोल्ड कर लेगा, ठीक है, लेकिन रिकंसिडरेशन के लिए वापस जो है स्टेट लेजिस्लेचर को नहीं भेजेगा, वो हाउस को नहीं भेजेगा। लेजिस्लेचर बोलना गलत होगा क्योंकि स्टेट लेजिस्लेचर के अंदर तो गवर्नर खुद भी आता है, हाउस को नहीं भेजेगा, हाउस को दोबारा रिकंसिडरेशन के लिए नहीं भेजेगा, लेकिन जो प्रेसिडेंट के पास भेजने के लिए रिजर्व रखना जो होता है उसका, वो यहां पर, यहां पर भी लागू होता है। रिजर्व रख सकता है वो कि भाई उसको डिसीजन लेने में कोई दिक्कत है तो वो प्रेसिडेंट, उसको लगता है कि प्रेसिडेंट को ये नोटिस में लाना चाहिए, तो प्रेसिडेंट के कंसिडरेशन के लिए भी वो उसको रिजर्व रख सकता है, चाहे वो मनी बिल ही क्यों ना हो। तो तीन ऑप्शन होते हैं मनी बिल के केस में, नॉर्मल बिल में चार केस होते हैं।
ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर डिस्क्रिशनरी नहीं होती है। Council headed by chief minister वो जो एडवाइस करेगी वो ही करना पड़ता है गवर्नर को स्टेट के केस में। यूनियन टेरिटरीज में ये सारे मुद्दे अलग होते हैं। नेक्स्ट है parliament can abolish a legislative council. देखो ये लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं है, काउंसिल है, विधान परिषद है ये, जहां पर ये एग्जिस्ट करती है तो क्या उसको अबॉलिश कर सकती है पार्लियामेंट और क्रिएट कर, कर सकती है क्या जहां पर ये नहीं होती है? If the legislative assembly of the state passes a resolution to that effect. Next है, इस चीज को जब ये पार्लियामेंट करती है, ये बात तो करेक्ट है कि पार्लियामेंट कर सकती है ऐसा, अबॉलिश या क्रिएट कर सकती है, पार्लियामेंट ही कर सकती है, ठीक है, ये अधिकार स्टेट के पास नहीं होता है, ये पार्लियामेंट ही कर सकती है कि किसी स्टेट में विधान परिषद होगी या नहीं होगी। लेकिन जब ये करेगी तो चेंजेस करने पड़ेंगे, तो वो चेंज जब होगा तो क्या उसको अमेंडमेंट माना जाएगा आर्टिकल 368 के अंडर? तो ये बात गलत है। 368 के अंदर जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कहा जाता है वो ये नहीं कहलाएगा, ये एक सिंपल बिल की तरह पास होगा। तो ओनली वन इसका करेक्ट आंसर होगा। ये देखो, इंडिया में स्टेट लेजिस्लेचर्स के अंदर कोई यूनिफॉर्मिटी नहीं है, कहीं पर विधान परिषद है कहीं पर नहीं है, ठीक है। ये 2019 का डेटा है जिसमें इन इन जो है स्टेट्स के अंदर दो हाउसेस हैं, बाइकैमरल है। जैसे सेंटर में होता है राज्यसभा विधान राज्यसभा और लोकसभा, वैसे हर स्टेट में दो हाउसेस नहीं होते हैं, अधिकतर में एक ही हाउस है, विधानसभा ही होती है, लेकिन कुछ में विधान परिषद भी है, वो अपर हाउस होता है स्टेट का। इसमें देखो मैक्सिमम स्ट्रेंथ विधान परिषद की कितनी हो सकती है, जो असेंबली की टोटल स्ट्रेंथ है उसका वन थर्ड ही हो सकती है मैक्सिमम, इससे ऊपर नहीं हो सकती है, और मिनिमम चालीस हो सकती है, ठीक है। ऑर्डिनरी लेजिस्लेशन की तरह पास होता है जब ये कोई स्टेट के अंदर विधान परिषद क्रिएट की जाती है या अबोलिश की जाती है, तो उस टाइम पर जो बिल पास होगा वो ऑर्डिनरी बिल की तरह पास होगा सिंपल मेजोरिटी से। वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की जो स्कीम होती है ना आर्टिकल तीन सौ अड़सठ में, वो वाली नहीं लागू होगी यहां पर। ये मैनर ऑफ इलेक्शन है जो मैंने यहां पर बता, बता दिया है। काउंसिल के अंदर पांच बटे छह मेंबर्स तो इनडायरेक्टली इलेक्ट होते हैं, यहाँ डायरेक्ट इलेक्शन नहीं होता है, इनडायरेक्ट जो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन वाला जो सिस्टम है वो वाला लागू होता है। इनडायरेक्टली इलेक्ट होते हैं पांच बटे छह तो, और एक बटे छह गवर्नर नॉमिनेट करता है। नेक्स्ट है retired permanent जजेस of high court are prohibited from pleading और acting in any court before any authority in India. क्या ये बात करेक्ट है? तो देखो ये बात गलत है, क्योंकि हाई कोर्ट से अगर वो रिटायर हो रहा है परमानेंट जज, तो अगर उसकी एज फैक्टर बचा हुआ है तो वो सुप्रीम कोर्ट में या फिर किसी दूसरे हाई कोर्ट में भी जो है वकालत कर सकता है। नेक्स्ट है salaries, allowances and pensions of the high court जजेस as well as the administrative expenses of the High Court are charged on the consolidated fund of the state. तो देखो इस ये बहुत ध्यान से आपको पढ़ना है। सैलरी अलाउंस और जो स्टाफ के सारे जो हैं, स्टाफ के सारे पेंशन्स अलाउंस सैलरी हैं वो सब कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट के ऊपर ही लागू होते हैं। लेकिन जो हाई कोर्ट के जजेस की पेंशन है, सिर्फ एक हाई कोर्ट जजेस का पेंशन का केस जो है उस केस में pension consolidated fund of India से आती है, स्टेट से नहीं आती है। ठीक है, याद रखना। इसलिए दोनों ही चीज गलत हो गई, दोनों सेंटेंस गलत हो गए। ये देखो, ये, आ, कई बातें यहां पर बताई गई हैं कि रिटायर्ड केस में क्या-क्या होता है। और सैलरी अलाउंस जो जजेस का होता है वो सैलरी और अलाउंस की जहां पर बात है तो वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट के ऊपर ही लागू होते हैं। लेकिन जहां पर बात हाई कोर्ट के जज की पेंशन की है तो जज की पेंशन जो है वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया देता है, बाकी सारा स्टेट वाला जो कंसोलिडेटेड फंड है उसके ऊपर लागू होता है। और आफ्टर रिटायरमेंट या तो सुप्रीम कोर्ट में वो प्रैक्टिस कर सकते हैं या फिर किसी दूसरे हाई कोर्ट में प्रैक्टिस कर सकते हैं उस स्टेट के हाई कोर्ट के अलावा। ठीक है, इस इन, इन दो कंडीशंस के अलावा कहीं प्लीड या, अ, प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं, ये बैन ऑन प्रैक्टिस होता है आफ्टर रिटायरमेंट, लेकिन इन दो केस में ही वो कर सकते हैं प्रैक्टिस। तो ये आज आपका लेसन था और नेक्स्ट पार्ट में 50 क्वेश्चंस होंगे और ये आपको आज रात को मिल जाएगा। Thanks a lot, keep watching. It was Amit Saini.